हेलो एवरीवन, आप सब लोगों का स्वागत है वापस से जीनोमिक के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे, और मैं एक बार फिर आपके सामने हाजिर हूँ कुछ नई चीज़ों के साथ, कुछ नए कंटेंट के साथ। NORCET के लायक, NORCET के साथ पार हो जाओगे अगर आप लगे रहे जीनोमिक के साथ। आप सबको मेरी तरफ से शुभ संध्या है। फटाफट बच्चे कनेक्ट हो जाएं, जितना जल्दी कनेक्ट होंगे उतना जल्दी आपको बेनिफिट मिलेगा, चीज़ों को जल्दी समझने में आसानी होगी। नहीं तो क्या स्क्रीनशॉट से समझ में नहीं आता, क्वेश्चन समझ में आता है, क्वेश्चन से ज़्यादा इंपॉर्टेंट रैशनल होता है। <clears throat> समझ में आ रहा है बच्चे? तो अनिल दलाल सबको बेटा गुड इवनिंग है, गुड इवनिंग, जय महाकाल, जय भाई को प्रणाम, गुड इवनिंग बच्चे, भाई को प्रणाम, गुड इवनिंग, राधे राधे, बड़े भाई को प्रणाम, राम राम भाई, राम राम प्रसाद चमन बेटा, गॉड ब्लेस you. सबको मेरी तरफ से गुड इवनिंग है। मैं सबके नाम नहीं पढ़ पा रहा, स्वप्निल है, संदेश है, देवराज है, गौतम है, पूजा, कोटावासी, अंकुर, उमेश, पूनम, रितिका, भाऊ, उमेश, हर्ष, मौसम, विक्रम, पूजा, पवन, सबको मेरी तरफ से गुड इवनिंग। फटाफट बच्चे कनेक्ट हो जाएं। तो आज I hope आप आज की क्लास के लिए तैयार होंगे। कॉपी पेन आपके हाथ में होगी जैसे कि हमेशा होती है। भाई की क्लास में आपको सीखने आते हो, मैंने आपसे पहले भी कहा था, आप फिर कह रहा हूँ, कुछ नया सीख के जाओगे, बस कॉपी पेन याद रखिएगा, आपके साथ होने चाहिए। नया सिखाने के लिए ही मैं यहाँ पे आता हूँ। और आप जानते हो जो जीनोमिक का कंटेंट है, जो जीनोमिक का लेवल है, ये NORCET के लेवल को हूबहू मैच करता है। और ये कहने वाली बात नहीं है, पिछले तीन NORCET से साबित हो रहा है ये बात, आगे भी हो जाएगी। आप बस पढ़ते रहिए, भरोसा रखिएगा अपनी थ्योरी के साथ। जीनोमिक का रात को अगर नौ से ग्यारह आप देख रहे हो तो आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, ये कंफर्म है। राधे राधे बच्चे। कितने बच्चे ऐसे हैं जो जो यूट्यूब से ही क्लियर हो गए, एग्जाम निकल गए, मतलब बच्चों की रैंक तक आ गई है, और वो आप उनमें से अगली बार होंगे। बोलो गिरिराज महाराज की जय। अगली बार आप NORCET में होंगे, एम्स में होंगे, तो आपका भी जगह बिल्कुल पक्की होने जा रही है। आप लगे रहिए और चीज़ों को समझने की कोशिश करिए, कंसेप्ट को समझिए। भाई आज पिंक पिंक अच्छी बात है, चलो पिंक नहीं है वैसे कलर है, तेरे को दिख रहा होगा, हो सकता है विटामिन की कमी है, पर कोई दिक्कत नहीं। ओबीसी सी एच ओ में, ओबीसी में उनसठ है, बहुत है, तेरा हो जाएगा बच्चे, और क्या चाहिए। अब क्या मैं तेरे घर तेरे को कार्ड देने आऊँ, तेरे को सी एच ओ बनना है क्या? सी एच ओ तो तेरा हो गया, तो NORCET पे ध्यान दे बेटा। भाई को प्रणाम, गुड इवनिंग। शुरू करें बेटा आज का क्लास, बिना समय खराब करे पहली क्लास शुरू करने जा रहे हैं। आपके सामने स्क्रीन पे पहला क्वेश्चन आने जा रहा है, फटाफट क्वेश्चन का आंसर करिए। The first question on screen, बताओ बच्चे, perineal tear in which the anal sphincter is disrupted are classified as, ये पूछ रहा है कौन से प्रकार के एनल, कौन से प्रकार के पेरिनियल टीयर के अंदर एनल स्फिंक्टर जो है वो डिसरप्टेड आर क्लासिफाइड। वो डिस, आप अगर किसी में एनल स्फिंक्टर इन्वॉल्व हो रहा है, अगर किसी में एनल स्फिंक्टर इन्वॉल्व हो रहा है तो इसे कौन सी कैटेगरी के आप उसको पेरिनियल टीयर के अंदर रखोगे? <clears throat> वेरी गुड, फोर्थ डिग्री में रखोगे, अच्छी बात है भाई। सी को लॉक कर दो, बिल्कुल लॉक करेंगे, क्यों नहीं करेंगे, आप कहोगे तो लॉक करवाएंगे ही। समझ आया बच्चे? चलो वेरी गुड, सबके आंसर आने लगे। सब बच्चे सी और डी में कंफ्यूजन है, मोस्टली सी और डी कर रहे हैं, बाकी तो ए और बी तो किसी ने कहा नहीं, पर कोई बात नहीं, सी और डी में से छांट लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं किसकी बात हो रही है, पेरिनियल टीयर की बात हो रही है। क्या आप पेरिनियल टीयर के बारे में जानते हैं? हाँ, पेरिनियल टीयर क्या होता है कि due to the bleed, due to the pregnancy हो जाता है या किसी भी रीजन की वजह से जो टीयर आते हैं पेरिनियल एरिया में, उसका वो कितने एक्सटेंट तक रीच कर रहे हैं, इसके बेस पर उनकी सीवियरिटी डिसाइड होती है, उनकी डिग्री डिसाइड होती है। तो first degree, third degree, fourth degree, और ये जो डिग्रियां हैं इस बात पर डिसाइड करते हैं कि किस किस चीज़ का इन्वॉल्वमेंट हुआ है, किस किस चीज़ का इन्वॉल्वमेंट हुआ है, इसके आधार पर डिसाइड करते हैं। तो आपने कहा जो टीयर है टोटल फोर डिग्री के टीयर होते हैं, आपके सामने स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं। ये जो चार डिग्री दिखाई दे रही है ये पेरिनियल टीयर की डिग्री है। आई होप आपको ये पहला डायग्राम समझ में आ रहा होगा। तो पेरिनियल डिग्री में सबसे पहले बात करते हैं फर्स्ट डिग्री के टीयर की। जो पहला डिग्री का टीयर है बच्चे, उसमें आपको क्या क्या देखने को मिलेगा, याद रखना ये जो फर्स्ट डिग्री है इसमें जो इंजरी हुई है सिर्फ स्किन में इंजरी हुई है। ये जो पेरिनियल एरिया है इसके सिर्फ स्किन में इंजरी हुई है, यानी कि injury to skin and subcutaneous tissue of perineal. समझ में आ रहा है बच्चे? तो कोई पूछे जाए आपसे इसमें कौन कौन सी कहाँ कहाँ की चीज़ों में इन्वॉल्वमेंट होता है, तो फर्स्ट डिग्री के में सबसे पहले टीयर आता है स्किन में। जो टीयर आ दिखाई दे रहा है वो टीयर किसमें, स्किन में है। और किसमें दिखाई देता है, सब क्यूटेनियस फैट में, सब क्यूटेनियस फैट में दिखाई देता है। समझ में आ रहा है? जो सब क्यूटेनियस टिश्यू होते हैं इसमें दिखाई देता है। एक तो टीयर स्किन में है, एक सब क्यूटेनियस किसमें, टिश्यू के अंदर है। और सब क्यूटेनियस टिश्यू किसके, ऑफ पेरिनियम। ये जो पेरिनियम का सब सब क्यूटेनियस टिश्यू है उसमें इन्वॉल्वमेंट होता है। और इसके अंदर वेजाइनल एपिथेलियम का भी टीयर हो सकता है, वेजाइनल एपिथेलियम का टीयर हो जाता है, बट पेरिनियल मसल सेम रहती है। मतलब स्टार बना के रख लेना कि no effect on, no effect on perineal muscle. ये जो पेरिनियल मसल्स होती हैं उस पर इसका असर नहीं होता, सिर्फ पेरिनियल की जो सबक्यूटेनियस टिश्यू हैं उस पर इसका असर होता है। तो पहले डिग्री के अंदर ये जो फर्स्ट डिग्री है इसमें कहाँ कहाँ टीयर किस एक्सटेंट तक जा रहा है आपके सामने स्क्रीन पे आ चुका होगा।
क्या आपके सामने स्क्रीन पे आ चुका है जो जो चीजें मैं बता रहा हूं बच्चे? बिल्कुल आ गया होगा। तो फर्स्ट डिग्री में स्किन में टीयर आ गया, सबक्यूटेनियस टिश्यू और पेरिनियल में टीयर आ गया, समझ आ रहा है बेटा? और कहां कहां वेजाइनल एपिथेलियल के अंदर आ गया, बट याद रखना कि पेरिनियल मसल्स के अंदर कोई इफेक्ट इसका नहीं पड़ता। अब बात करते हैं सेकंड डिग्री के टीयर की। सेकंड डिग्री के टीयर में क्या क्या इन्वॉल्वमेंट होगा उसके बारे में बात करते हैं। तो आप देखिए थोड़ा सा जो कट है वो नीचे की तरफ चला गया है, ये और डीप हो गया है जो आपके सामने स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। तो वो पूछेगा कि सेकंड डिग्री में कहां तक एक्सटेंड हो चुका है, ये जो टीयर है वो कहां तक एक्सटेंड कर गया। तो बेटा एक्सटेंड कर गया है कहां तक, याद रहेगा muscular of the perineal body, यानी कि यहां पर जो पेरिनियल मसल इन्वॉल्व नहीं हुई थी, सेकंड डिग्री में पेरिनियल मसल्स इन्वॉल्व हो जाती हैं। तो पेरिनियल की जो मसल्स होती हैं, जो पेरिनियल मसल्स होती हैं वो इन्वॉल्व हो जाती हैं, एक्सटेंड कर जाता है वहां तक। बट इसके अंदर एनल स्पिंचर पर फर्क नहीं पड़ता। सेकंड डिग्री में एनल स्पिंचर जो है, एनल स्पिंचर जो है उसकी जो मसल्स हैं वो इंटैक्ट रहती हैं, तो सेकंड डिग्री में एनल स्पिंचर पर कोई फर्क नहीं पड़ता, उसकी मसल्स पे कोई फर्क नहीं पड़ता। I hope आपको मेरी बात समझ आ रही होगी। जिसने अभी तक क्लास को लाइक नहीं करा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा, ये काम को सबसे पहले कर लीजिए। आप लगे हाथ कर ही लीजिए, इतना दूर चल के आए हो तो। क्लियर बच्चे? बिल्कुल क्लियर है। गुड इवनिंग बेटा। अब बात करते हैं सर थर्ड डिग्री में क्या होता है। बेटा थर्ड डिग्री के अंदर याद रखना कि थर्ड डिग्री में आपको एनल स्पिंचर इन्वॉल्व हो जाते हैं, एनल स्पिंचर की मसल्स इन्वॉल्व हो जाती हैं। तो बेटा याद रखना इसके अंदर inter external anal sphincter, external anal sphincter भी इन्वॉल्व हो सकते हैं और इंटरनल एनल स्पिंचर भी क्या हो सकते हैं, इन्वॉल्व हो सकते हैं। ये डिपेंड करता है थर्ड डिग्री की सब डिग्री होती है, third A, third B, third C, third A, third B, third C. तो ये जो थर्ड डिग्री है बेटा याद रखना, इसकी भी सुन लीजिए कभी काम आ जाए कि जो थर्ड डिग्री है, ये जो थर्ड डिग्री की हम बात कर रहे हैं इसकी भी सब डिग्री होती है और इसकी जो सब डिग्री है वो क्या कौन सी है और कैसे कैसे पता चलेगा। तो बेटा याद रखना अगर थर्ड ए लिखा हुआ है, थर्ड ए लिखा हुआ है मतलब less than fifty percent, less than fifty percent of thickness, less than 50% of thickness of external anal sphincter involve. इसमें एक्सटर्नल एनल स्पिंचर इन्वॉल्व होता है बट उसकी थिकनेस 50% से कम की होती है। अगर कोई कहे थर्ड बी के बारे में बताओ तो more than 50% of thickness of anal external anal sphincter इसमें इन्वॉल्व हो जाता है। पर अगर कोई थर्ड सी कह रहा है, थर्ड सी कह रहा है, इसका मतलब है external anal sphincter and internal anal sphincter दोनों इसके अंदर इन्वॉल्व होते हैं। तो एक्सटर्नल एनल स्पिंचर और internal anal sphincter both involve होते हैं, तो ये थर्ड सी कहलाता है। मेरी बात आपको समझ में आ रही है क्या? तो एनल स्पिंचर के बारे में जब भी क्वेश्चन आएगा आप टिक कर पाओगे, बिल्कुल टिक कर दोगे। और मैं आपसे ये कह रहा हूं कि एक्सटर्नल एनल स्पिंचर और इंटरनल दोनों इन्वॉल्व हो जाते हैं थर्ड डिग्री में, पर थर्ड का भी कौन सा टाइप होता है, वो थर्ड सी वाला टाइप होता है जिसमें सब कुछ इन्वॉल्व होता है।
हितेश हरीश सौरभ आवाज आ रहा है? बिल्कुल बिल्कुल बेटा, आवाज तो आना ही था। क्या मेरी इतनी सी बात आपको समझ में आ रही? क्लियर बच्चे? चलो ठीक है। अब आपने कहा सर और बताइए, अगर हम बात करें कि फोर्थ डिग्री के बारे में बात करें कि फोर्थ डिग्री में जो पेरिनियल टीयर है उसके अंदर क्या क्या इन्वॉल्व होगा, तो बेटा फोर्थ टीयर के अंदर याद रखिएगा इसके अंदर external anal sphincter, internal anal sphincter और रेक्टल म्यूकोसा इसके अंदर अलग से इन्वॉल्व हो जाती है, जो अभी तक कहीं और इन्वॉल्व नहीं हुई थी, वो रेक्टल म्यूकोसा भी इसके अंदर इन्वॉल्व हो जाती है। तो जो टीयर है अगर रेक्टल म्यूकोसा तक चले गए तो ये फोर्थ डिग्री का टीयर कहलाता है। आई होप आपको मेरी बात समझ में आ गई होगी। तो फोर्थ डिग्री का टीयर ऐसा है जहां पर रेक्टम तक टर्न हो जाता है, अंदर तक फट जाता है, इसे कहते हैं फोर्थ डिग्री। तो आपके सामने चारों डिग्री के मैंने पेरिनियल टीयर लिखे हैं और थर्ड डिग्री का मैंने सब क्लासिफिकेशन लिखा है, ये सोच के कि आपने कॉपी में लिख लिया होगा बिना किसी परेशानी के, बिना किसी समस्या के आपकी कॉपी में ये क्लासिफिकेशन दर्ज हो चुका होगा। एग्जाम में बहुत काम की चीज है, रिवीजन करोगे तो याद आएगा। डिम्पल आज की क्लास भी लॉक कर देंगे क्या आप? हाँ, और नहीं भी करूं, मूड पे डिपेंड है, ठीक है। इस पर मीन स्पिंचर मीन्स क्या होता है? तेरा नाम एनक्लेक्स आर एन है बेटा, अच्छी बात है। क्लियर बच्चे? चलो आगे चलें। The next question on your screen, आपके सामने अगला क्वेश्चन आने वाला है स्क्रीन पे। फटाफट क्वेश्चन का आंसर दीजिए, आपके सामने आंसर क्वेश्चन आ चुका, आंसर दीजिएगा बिना किसी प्रकार के सोचे। डॉल्फिन लाइन को राम राम, राम राम बेटा। रमन शर्मा झारखंड सी एच ओ की तरफ से गुड इवनिंग बेटा, जीता रहे पंडित रमन। <laughs> गुड इवनिंग। पंद्रह मिनट के बाद लोग क्या करो? नहीं नहीं, एक सेकंड भी नहीं। तुम लोगों को लगता है तुम मुझसे ज़्यादा बिजी हो, तुम लोगों को लगता है तुम मुझसे ज़्यादा बिजी हो, बहाने एक्सक्यूज बंद करो। अगर तुम मेरे बराबर काम करते हैं ना तो तुम चारपाई से नहीं उठते। जब मैं टाइम निकाल रहा हूँ, तुम तो बड़े कलेक्टर भी नहीं हुए अभी तो, अभी तो कंपाउंडर ही ढंग से नहीं हुए। टाइम निकालना चाहिए तुम्हें। बहाने एक्सक्यूज पचास आ जाते हैं। NORCET का पेपर रात को नौ बजे होता, छोड़ देते? नहीं छोड़ते ना, सारे बहाने पूरे करके आ जाते हैं ना देखने। वैसा ही है, जिसकी मर्जी है देखो, जिसकी नहीं मर्जी बिल्कुल मत देखो, मजे करो। जो पाएगा, जो रहेगा वो पाएगा, जो सोएगा वो खोएगा।
वेरी गुड, आंसर आ रहा है, चलो perfect. Drug consumed prophylactically after the nuclear disaster is, बहुत अच्छी बात कर दी बेटा आपने, सबने कहा बहुत बढ़िया। Good evening my respect Pankaj sir, Mukund Meghwal, God bless you. Jodhpur की पवन धारा जी तरह बच्चे, कोटा वासियों की तरफ से। अरे बहुत बढ़िया, डिस्ट्रिक्ट वाइज काम चल रहा है क्या आज? हाँ डिस्ट्रिक्ट वाइज नमस्ते आ रही है, बहुत अच्छी बात, एक्सीलेंट। सी सी आने लगे, बी बी आने लगे, ओके बच्चे। रचना पारा सर, इतना अकल है मुझे, दस मिनट के बाद तुम क्या करोगे मैं जानता हूँ, अनपढ़ थोड़ी हूँ, टेक्निकल चीज़ें भी जानता हूँ मैं। <laughs> यार कितना स्मार्ट बन रही है रे। <laughs> दस मिनट के बाद लॉक किया करो, हैं, बहुत अच्छी बात भाई। मिस यू, अबे जिंदा हूँ यार मैं, ऐसे मत कर तू यार, लव यू तक तो ठीक है, क्या निपटा रहा है मिस यू बोल के वे। वेरी गुड। तो सबसे पहले बात कर देते हैं, जिन बच्चों के आंसर आ रहे हैं तो मैं जिंक को तो कैंसिल कर ही देता हूँ, जिंक तो कंफर्म है, इसमें गलत है। अब आपने कहा सर कैसी बात कर दी आपने, आपको आंसर आपको बहुत ईजिली मिल जाएगा, मैं बता रहा हूँ, ध्यान सुनिएगा। ये जो ह्यूमन होता है, हाँ मैंने कहा ह्यूमन होता तो है, और ये न्यूक्लियर, ये न्यूक्लियर डिजास्टर है। सबसे पहले याद रखो, मैंने डिजास्टर कौन सा बोला है, न्यूक्लियर डिजास्टर बोला है। न्यूक्लियर डिजास्टर को समझने के लिए ह्यूमन को समझते हो, समझते हैं, एक थायराइड ग्लैंड को समझते हो, मैं आंसर दे देता हूँ, नहीं तुम रोते रहोगे। आंसर ए है, अब समझा देता हूँ। थायराइड ग्लैंड होती है, मैंने कहा थायराइड ग्लैंड भी होती है, इसमें क्या बात हो गई। मैंने कहा ये प्रॉन होती है, प्रॉन मतलब पोजीशन की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, प्रॉन होती है मतलब ज़्यादा ज़्यादा एग्रेसिव होती है, किसके लिए, प्रॉन फॉर, प्रॉन टू किसके लिए, एब्जॉर्प्शन, एब्जॉर्प्शन करती है, प्रॉन फॉर एब्जॉर्प्शन ऑफ किसका, रेडियो एक्टिव, रेडियो एक्टिव आयोडीन। जो रेडियो एक्टिव आयोडीन होती है, बोला ये कहां से आ गई, न्यूक्लियर डिजास्टर से रिलीज हो गई रेडियो एक्टिव आयोडीन। और रेडियो एक्टिव आयोडीन अगर एब्जॉर्ब कर लिया थायराइड ग्लैंड ने, तो थायराइड ग्लैंड के डैमेज होने के, डिसफंक्शन होने के चांस ज़्यादा हैं। तो अगर ऐसा कर लिया तो थायराइड ग्लैंड ने अगर गलती से रेडियो एक्टिव आयोडीन को, आयोडीन को एब्जॉर्ब कर लिया तो थायराइड ग्लैंड का डिसफंक्शन होना तय है। और अगर थायराइड ग्लैंड का डिसफंक्शन तय है तो समझ लीजिए बॉडी की पूरी मेटाबॉलिज्म गड़बड़ हो जाएगी। समझ में आया है बच्चे? इसलिए थायराइड ग्लैंड को बचाए रखना बहुत जरूरी है। आप क्या चाहते हो? मैंने कहा ये किसी और को ले, इससे पहले तुम अपना दे दो। मैंने कहा समझ में नहीं आया। मैंने कहा देखो ये फ्री रहेगी तो किसी से चिपकेगी ना, क्या कौन फ्री रहेगी बे? मैंने कहा ये जो थायराइड ग्लैंड है अगर ये फ्री रहेगी तो किसी और से चिपकेगी, अगर तुम ही समय समय पर मिलते रहो तो किसी और से नहीं चिपकेगी ये। तुम मतलब कौन? अगर मैं इसको नॉर्मल आयोडीन दे दूं तो ये रेडियो एक्टिव आयोडीन से नहीं चिपकेगी। तो रेडियो एक्टिव एक्टिव आयोडीन है कौन? ये तो आवारा है, ये ये तुम्हारी वाली से चिपक गया तो तुम्हारी वाली बर्बाद हो जाएगी। हाँ ये बात भी सही है। तो तुम चाहते हो तुम्हारी वाली बर्बाद ना हो? हाँ हम तो चाहते हैं कि हमारी वाली बर्बाद ना हो, तो तुम देते रहो ना उसको आयोडीन टाइम टाइम पे। तुम अगर टाइम टाइम पे उसको आयोडीन देते रहोगे तो उसको वो सेचुरेटेड रहेगी, और जब वो सेचुरेटेड रहेगी अगर वो सैचुरेटेड रहेगी तो किसी और के आवारा आयोडीन के पास नहीं जाएगी ना, और जब आयोडीन किसी आवारा के पास नहीं जाएगी तो खुश रहेगी। मतलब तुम क्या चाहते हो कि मैं ये चाहता हूं कि तू दे दे भाई उसको आयोडीन, अगर तेरी टाइम से मिलती रही आयोडीन तो किसी और की आयोडीन वो नहीं लेगी। बिल्कुल सही बात है सर, और मैं गलत बात बोलता ही नहीं रहे। समझ में आ रहा है ना? आपने कहा मतलब मतलब मैंने क्या दे दिया, पोटेशियम आयोडीन दे दिया। तो सर पोटेशियम आयोडीन देने से क्या होगा? मैंने कहा पोटेशियम आयोडीन अगर जैसी आपने इसको दिया, जैसी आपने इसको पोटेशियम आयोडीन दिया, थायराइड ग्लैंड जो है वो सैचुरेटेड हो जाएगी। थायराइड ग्लैंड क्या हो जाएगी, सैचुरेटेड हो जाएगी। और जब वो सैचुरेटेड हो जाएगी तो किसी और को नहीं लेगी वे। हाँ ये भी मतलब है। तो मतलब ये जो आयोडीन है ये कैसा है, पोटे, पोटेशियम आयोडीन, ये तो नॉन रेडियो एक्टिव आयोडीन होता है, इससे तो कोई खतरा भी नहीं होता। तो ये कैसा होता है, non radioactive, non radioactive iodine होता है, जिससे किसी प्रकार का कोई खतरा नहीं होता। अगर ये चिपक गया तो बात ही खत्म हो जाएगी। मतलब जब इससे सैचुरेट हो गई तो इस वाले को कम लेगी और इस वाले को कम लेगी, या फिर नहीं लेगी, तुम्हारी थायराइड बची रहेगी। और भगवान करे तुम्हारी थायराइड बची रहे, किसी और से ना चिपके, क्योंकि एग्जाम टाइम है, किसी और से चिपक गई तो तुम्हारी थायराइड के बिना तुम करोगे भी क्या। वो तो दोनों तरफ से आयोडीन ले रही है, भाटी को सब पता है, भाटी की थायराइड दो तरफ से आयोडीन ले रही है शायद। भाटी तो तेरी बचा के रख थायराइड में। सर एक्सप्लेन करना थोड़ा कैजुअल है बेटा, ऐसे ही काम चलता रहे भाई के एग्जाम्पल भाई के साथ रहते, ये किताबों से नहीं आते रे। <laughs> थायराइड भी लाइक, अब तो मुझे भी रंगे हाथों पकड़ लिया। <laughs> समझ आ रहा है बच्चे? I hope आपको मेरी बात समझ में आ गई होगी। तो आपको आयोडीन मिल गई, कौन सी वाली, पोटेशियम आयोडीन। I hope आपको ये क्लियर समझ में आ गया होगा। सर आपसे बहुत कुछ सीखने को मिलता है, भाई का जलवा है बे। अब फटाफट लाइक कर दो, इसी बात पे लाइक कर दो। क्या बेहतरीन मैंने एग्जाम्पल दिया। अब आपने कहा थोड़ा और बता देते, अब डिजास्टर आया है थोड़ा सा ज्ञान और दे देते हैं, डिजास्टर के इतना दूर चल के आए हैं, थोड़ी सी बात और कर लेते हैं। मैंने कहा बताओ सर क्या बात है। मैंने कहा ये बता, post disaster, post disaster, disaster के पश्चात पोस्ट डिजास्टर फेज में सबसे ज़्यादा मोस्ट कॉमन कौन सी डिजीज पाई जाती है? तो वो पूछे पोस्ट डिजास्टर में मोस्ट कॉमन डिजीज कौन सी होती है। आपने कहा फटाफट बताओ बच्चे, आंसर है ए जी ई। आपने कहा ए जी ई का मतलब क्या होता है, एक्यूट, एक्यूट गैस्ट्रोएंट्राइटिस, ये मोस्ट कॉमन डिजीज होती है, याद रखना। Acute gastro, acute gastroenteritis, enteritis, ये जो गेस्ट एक्यूट गैस्ट्रोएंट्राइटिस है, that is the most common disease is occur post disaster phase. जो पोस्ट डिजास्टर फेज होता है उसमें सबसे ज्यादा जो पाई जाती है वो कौन सी है, एक्यूट गैस्ट्रोएंट्राइटिस।
अरे अभी भी नहीं आ रहा क्या? बहुत बढ़िया सर, आज मेरी फर्स्ट क्लास है, दूध का गिलास ले आ भाई। <laughs> चले बच्चे आगे चलें। वो पूछेगा कि कौन सा वाला, वो ये पूछेगा कि कौन सा वाला विटामिन डेफिशिएंसी सबसे ज्यादा होती है। तो कौन सी विटामिन डेफिशिएंसी सबसे ज्यादा होती है वो देखिए आप, कौन कौन सी विटामिन डेफिशिएंसी सबसे ज्यादा होती है उसके बारे में बात करते हैं। वेरी गुड। कौन कौन सी विटामिन है फटाफट बताओ बेटा। Vitamin A, vitamin B three और विटामिन सी, ये तीन डेफिशिएंसी सबसे ज्यादा होती है, याद रखिएगा। Vitamin A, vitamin B three, vitamin C, ये तीनों सबसे कम होती हैं पोस्ट डिजास्टर फेज में। प्रिया शर्मा सर सारी क्लास प्राइवेट कर देते आप। हाँ प्रिया कर देता हूँ, तू अब मत देख, चली जा बेटा। अभी मैं ना अच्छे से भजन सुनाऊंगा, इसलिए है ना लिटरली ज़्यादा ओवर स्मार्टनेस मत दिखाओ। तुम करते क्या हो भाई, क्लास क्यों नहीं देखी जाती? कलेक्टर हो कहीं पे, कहीं डिप्टी लगे हो, यहाँ सारा काम छोड़ के नौ बजे बैठना होता है, क्लास तैयार करनी पड़ती है, क्वेश्चन फ्रेम करने पड़ते हैं कि कॉपी पेस्ट कर दूं कहीं से उठा के पी आर यादव से, राइबोफ्लेविन ले आऊं, और तुम्हारे पास टाइम नहीं है। मेरे घर पे ये हो गया, मेरे घर पे वो हो गया, तुम्हारे पास सारे बहाने हैं। मास्टर नौ बजे आ जाए, मत आओ देखने, एक भी मत देखो, मेरी मर्जी है, मेरी क्लास है, मैं जब चाहे जब प्राइवेट करूंगा। ऐसा ही हूं मैं, बेकार हूं ना, पता है। समझ आ गया? चलो और चलें।
आगे चलें। वो पूछेगा कौन कौन सी वैक्सीन पोस्ट डिजास्टर फ़ेज़ में कौन कौन सी वैक्सीन मैंडेटरी हैं। याद रखना कौन कौन सी वैक्सीन मैंडेटरी हैं for the health care worker. जो हेल्थ केयर वर्कर होते हैं उसके लिए कौन कौन सी वैक्सीन कंपलसरी है। एक तो टाइफॉइड की वैक्सीन कंपलसरी है, एक कॉलेरा की वैक्सीन कंपलसरी है, एक टाइफॉइड की वैक्सीन कंपलसरी है, कॉलेरा की कंपलसरी है, एक टिटनेस की वैक्सीन कंपलसरी है। ये तीनों वैक्सीन कंपलसरी है, but it is not for general public. एक याद रखना, ये जो मैंने बोला है that is not for general public. जो जनरल पब्लिक है डिजास्टर में उनके लिए नहीं है, ये सिर्फ किसके लिए है, that is for the health care worker. जो हेल्थ केयर वर्कर उनके लिए है। <laughs> क्लियर, वेरी गुड। आगे चलें, समझ आ रहा है? चलो और बताओ सर। वो ये पूछेगा कि सबसे ज्यादा मॉर्टेलिटी, मैक्सिमम मॉर्टेलिटी कौन से डिजास्टर से होती है? तो मैक्सिमम मृत्यु दर मॉर्टेलिटी कौन से डिजास्टर से होती है? आंसर है हाइड्रोलॉजिकल डिजास्टर। ये जो सुनामी वगैरह आती हैं, पानी के संबंधित जितने भी हाइड्रोलॉजिकल जितने भी डिजास्टर होते हैं उनसे सबसे ज्यादा डिजास्टर होते हैं, उनसे सबसे ज्यादा क्या होती है? मॉर्टेलिटी होती है। क्या सुनना है? E W S C H O हो जाएगा रवि गुप्ता तेरा, रोहित गुप्ता, ईश्वर ने चाहा तो पढ़ता रहे। ठीक है बच्चे, और बताइए सर और कौन कौन सी चीजें इसके अंदर। वो आपसे पूछेगा डिजास्टर रिडक्शन डे कौन सा मनाया जाता है, तो अगर वो पूछे कि डिजास्टर रिडक्शन डे कौन सा सेलिब्रेट करते हैं, तो बेटा याद रखना दैट इज थर्टीन अक्टूबर, भाई के जन्मदिन से दो दिन पहले। समझ में आ रहा है बच्चे? तो याद रखना डिजास्टर रिडक्शन डे कब मनाया जाता है? तेरह अक्टूबर को मनाया जाता है, कि पंद्रह अक्टूबर को डिजास्टर ना हो जाए। समझ में आ रहा है बच्चे? चलो वेरी गुड।
अच्छा सर और बताइए किस किस के बारे में बता रहे हो? मैंने कहा ये बताओ, national disaster management authority NDMA नाम सुना है? Disaster, national disaster management authority, इसका चेयरपर्सन कौन होता है? इसका चेयरपर्सन कौन होगा ये बताओ मुझे। इसका हेडक्वार्टर तो दिल्ली में, ये तो आप याद रखेगा, ठीक है बच्चे। अब बात करते हैं कि इसका चेयरपर्सन कौन होता है, फटाफट बताओ बच्चे। नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी का चेयरपर्सन कौन है, जल्दी बताओ। वेरी गुड, आंसर है प्राइम मिनिस्टर इसका चेयरपर्सन होता है। वेरी गुड, क्लियर है। चलो एक आपको पता है भारत में सबसे बड़ा, सबसे जो फेमस डिजास्टर है वो भोपाल गैस ट्रेजेडी हुआ था। समझ में आ रहा है ना बच्चे? भोपाल गैस ट्रेजेडी हुआ था। Bhopal gas tragedy, Bhopal gas tragedy कब हुई थी वो डेट पूछ सकता है आपसे, तो 3 दिसंबर, याद रखना 3 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी, 3 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को भोपाल गैस ट्रेजेडी हुई थी, याद रखिएगा। और कौन से प्लांट में हुई थी, कौन सा प्लांट था वो, प्लांट मतलब पेड़ नहीं है, प्लांट मतलब कौन सी कंपनी की, कंपनी का था, जो कौन सा पेस्टिसाइड प्लांट था, पेस्टिसाइड लिख लीजिए, पेस्टिसाइड प्लांट था जहां पर भोपाल गैस ट्रेजेडी की जिसका कॉज है, आंसर है बच्चे यूनियन कार्बाइड थी। यूनियन कार्बाइड का पेस्टिसाइड प्लांट था, यूनियन कार्बाइड कौन सी थी? यूनियन कार्बाइड का प्लांट था बच्चे, ठीक है। और इसमें कौन सी गैस लीक हुई थी? Methyl isocyanate. कौन सी गैस लीक हुई थी? मिथाइल आइसोसाइनेट, ये वाली जो गैस है वो लीक हुई थी, जिस वजह से हजारों लोग मर गए थे। 3000 का डेटा है, मरे तो बहुत थे। वेरी गुड, आपको डिजास्टर के बारे में जितनी चीजें बताई आई होप आपको समझ में आ गई होंगी। आना ही था, इतने प्यारे बच्चे हो तो मैं सब समझ में आता है ईश्वरी कृपा से। और फटाफट क्लास को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ये काम सबसे पहले करें, सही समय करिएगा। सोने के बाद सर क्लास प्राइवेट, तुम ऐसे ही करते रहो सारे दिन, बस ऐसे ही रोते रहना बेटा, पढ़ना मत। अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे ये रहा, फटाफट क्वेश्चन को पढ़ें और आंसर करें फटाफट। Very good. Prithvi Raj Purohit, love from AIIMS Bhopal, God bless you बच्चे। एक इनको देखो बेचारे एम्स में लगने के बाद भी देख रहे हैं, एक वो है जो निठल्ले घर बैठे हैं फिर भी कह रहे हैं कि आराम से देखेंगे सुबह उठ के। जल्दी बताओ फटाफट बेटा, फटाफट क्लास का आंसर करो सारे बच्चे। एक्सीलेंट। हाँ, रेलवे मैन मूवी बनी है सुप्रिया, सही कह रही है बेटा।
A three week old patient presenting with the vomiting and failure to thrive. Failure to thrive क्या होता है? When the child does not growth appropriately even after taking the proper food. Proper food लेने के बाद भी अगर कोई बच्चा ग्रोथ नहीं कर रहा है तो इसको फेलियर टू थ्राइव कहते हैं। माल न्यूट्रिशन में भी ग्रोथ नहीं होती पर उसमें न्यूट्रिशन नहीं मिलता। मेरी बात सुन, फेलियर टू थ्राइव और माल न्यूट्रिशन में डिफरेंस सुन ले। फेलियर टू थ्राइव में प्रॉपर डाइट इंटेक के बाद भी बच्चा ग्रोथ नहीं करता और माल न्यूट्रिशन में क्या है, ना डाइट मिलती है ना बच्चा ग्रोथ करता है। तो डाइट के साथ ग्रोथ नहीं हो तो फेलियर टू थ्राइव, और बिना डाइट के ग्रोथ ना हो तो इसे कहते हैं माल न्यूट्रिशन। समझ में आया बच्चे? तो फेलियर टू थ्राइव यानी प्रॉपर ग्रोथ नहीं कर पा रहा है, वॉमिटिंग हो रही है इस बच्चे को, एंड फाउंड है पाइलोरिक स्टेनोसिस, और कंफर्म हो गया कि इसको पाइलोरिक स्टेनोसिस है जिसके अंदर प्रोजेक्टाइल वॉमिटिंग देखने को मिलेगी। What is the next step to management? अब मेरा अगला स्टेप क्या होगा इसके बारे में बात कर रहे हैं, वन बाई वन करके देखिएगा। समझ में आ रही है मेरी बात? क्यों नहीं आ रही होगी? बिल्कुल। सबसे पहले बात करें कार्डियो पल्मोनरी रिसस का, आप इसको सीपीआर दे दीजिए। किसको सीपीआर देने के बारे में बात कर रहे हैं? मैंने कहा सीपीआर इस पेशेंट को दे दीजिए ना। नहीं, इसको सीपीआर की जरूरत नहीं है, that is not going to die. इस बच्चे को cardio pulmonary, cardiac pulmonary problem नहीं है, इसको पाइलोरिक स्टेनोसिस की प्रॉब्लम है, तो इसको सीपीआर देना प्रायोरिटी नहीं है। ना तो इसके रेस्पिरेटरी कोई प्रॉब्लम है, ना इसकी कार्डियक कोई प्रॉब्लम है, दोनों बराबर काम कर रहे हैं। इसके तो पाइलोरिक स्टेनोसिस है, नैरोइंग हो गई है पाइलोरिक ल्यूमेन की, इस वजह से प्रॉब्लम आ रही है। तो ये तो बिल्कुल ही गलत आंसर है। आपने कहा it is emergency to the pyloromyotomy immediately, इसने कहा बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, इसको फटाफट पाइलोरोमायोटॉमी कर दीजिए। मेरी बात बड़े गौर से सुन लीजिएगा जिनको नहीं पता, पाइलोरिक स्टेनोसिस, पाइलोरिक स्टेनोसिस में पाइलोरोमायोटॉमी करते हैं, इसमें किसी प्रकार का कोई प्रॉब्लम नहीं है, but it is, it is not a, it is not a surgical emergency condition. ये सर्जिकल इमरजेंसी कंडीशन नहीं होती, ये मे-, <coughs> ये मेडिकल इमरजेंसी कंडीशन होती है। It's not a surgical emergency condition. Voice कम आ रही है बबीता, ऐसे मत कर बेटा, वॉइस तो मैं चिल्ला चिल्ला के बोल रहा, आवाज तो बराबर आ रही होगी, ईयरफोन लगा लेना बेटा तू। आपने कहा चलो ठीक है, और बताओ तो अब मेरे एक बात आप ध्यान में रखिएगा, पाइलोरोमायोटॉमी का दूसरा नाम आपसे पूछे तो आपको पता है, इसे कहते हैं फ्रेडेट रेमस्टेड सर्जरी। क्या कहते हैं? फ्रेडेट रेमस्टेड सर्जरी। तो बेटा फ्रेडेट रेमस्टेड सर्जरी कहूं या पाइलोरोमायोटॉमी कहूं, बात तो एक ही है और वो मुझे करनी ही पड़ेगी। तो ये सर्जिकल कंडी-, इमरजेंसी कंडीशन नहीं है, ये मेडिकल इमरजेंसी कंडीशन है, तो ये वाला तो मैं काट देता हूं। अब बात है फ्लूइड रिसेसिटेशन में बी डिलेड ना, fluid resuscitation is the immediate step. आपको अच्छे से याद रखना है कि ये तो आपको इमीडिएट करना ही करना है, इसे डिले नहीं करते आप। फ्लूइड रिसेसिटेशन तो आप इस बच्चे को करोगे, जितना पानी का लॉस हुआ है, सीवियर इसमें डिहाइड्रेशन होता है, इलेक्ट्रोलाइट इंबैलेंस होता है। और मैं बता दूं, कई ज्ञानी हैं जो पहले बता रहे थे, फिर बता दूं कि प्रोजेक्टाइल वॉमिटिंग बहुत सीवियर वॉमिटिंग होती है, और बहुत सीवियर वॉमिटिंग होने के बाद इसमें मेटाबॉलिक एसिडोसिस हो जाता है। ऐसा है ज्ञानी हो, यूट्यूब पे आ बेटा, कोई दिक्कत नहीं है, भाला सही जगह फेंको तो सही जगह जाएगा। ये पाइलोरिक स्टेनोसिस चाहे कितना भी सीवियर हो, ये ऑलवेज कराएगा मेटाबॉलिक एल्केलोसिस। इस बात में कोई कंफ्यूजन मत रखना, मैं जो बता रहा हूं इसे एक माइंड में फिट कर लीजिए। ये सीवियरिटी को ध्यान में रखकर इस बात को मत टिका दीजिएगा कि मेटाबॉलिक एसिडोसिस होगा, कि कीटोन बॉडीज बनेंगी और कीटोन बॉडीज बनेंगी तो एसिडिक हो जाएगा। कुछ नहीं होगा एसिडिक। कीटोन बॉडी तब बनती है जब स्टार्वेशन होता है, कुछ खा नहीं रहा निकाल ही निकाल रहा है, तब बनती है कीटोन बॉडीज। खा बराबर रहा है फिर निकाल रहा है, फिर खा रहा है फिर निकाल रहा है, इसे कहते हैं रिगर्जिटेशन प्रोजेक्टाइल वॉमिटिंग फर्स्ट वाली। समझ में आया? तो हर जगह कीटोन बॉडी वाला लॉजिक नहीं घुसाना, वहां जाना चाहिए जहां जरूरत है, याद रहेगा। हाँ, करेक्शन ऑफ इलेक्ट्रोलाइट, बिल्कुल करेक्शन ऑफ इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस मुझे करना ही पड़ेगा, बिकॉज दैट्स नेसेसरी, क्योंकि इसकी वजह से जो प्रोजेक्टाइल वॉमिटिंग हो रही है, इस वजह से क्या होगा कि लॉस हो जाएगा इलेक्ट्रोलाइट का, इलेक्ट्रोलाइट का लॉस होगा तो मुझे रिप्लेसमेंट करना पड़ेगा। रिप्लेसमेंट के लिए मुझे लिखा हुआ है खासकर पोटेशियम और क्लोराइड का मुझे सीवियर डिप्राइवेशन हुआ है, उसकी वजह से हाइपोकैलेमिया देखने को मिलता है, तो मुझे इलेक्ट्रोलाइट तो डिस्टर्बेंस हुए हैं जो मुझे पूरे करने पड़ेंगे। बोलो आज के आनंद की जय। NORCET 5 के साइकेट्रिक क्लास के टाइम पर आपने यही टी शर्ट पहनी थी सर, रिमेंबर। क्या बात है तेजस्वी, इतना ध्यान बेटा, खतरनाक है माय मेमोरी। ईश्वर करे यही मेमोरी NORCET में भी काम आए। ठीक है बेटा, चलो। पाइलोरिक स्टेनोसिस दोनों टाइप की हो सकती है, कंजेनाइटल भी हो सकती है, एक्वायर्ड भी हो सकती है। कंजेनाइटल भी होती है, टर्नर सिंड्रोम, कंजेनाइटल होती है, टर्नर सिंड्रोम में ज़्यादा पाई जाती है। और अगर कहे कि एक्वायर्ड कैसी होती है, over use of erythromycin, erythromycin को ज़्यादा खाने की वजह से एक्वायर्ड भी हो सकती है। अगर किसी बच्चे को हाई डोज बार बार देते रहेंगे इरिथ्रोमाइसिन का, तो इस वजह से बच्चे में प्रॉब्लम हो जाएगी, और प्रॉब्लम क्या कहलाएगी, पाइलोरिक स्टेनोसिस। समझ में आ रही है मेरी बात? देख रहा है राजेश सैनी ने क्या बेहतरीन लॉजिक दिया, ऐसे हल्के में थोड़ी ले रहे हो तुम राजेश सोनी को बेटा, बहुत अच्छी बात Rajesh Soni, God bless you. Right to left नहीं होती, लेफ्ट टू राइट होती है Azad Sen, left to right करना गलत मत कर डायरेक्शन को मेरे प्यारे मुन्ना चुन्नू। अगला question, the next question on screen, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ चुका है, फटाफट क्वेश्चन का आंसर टिका दीजिए बिना किसी प्रकार की समस्या के। कंचन गॉड ब्लेस यू बच्चे। भव्या चौबीसा गॉड ब्लेस यू बच्चे।
सुरेश हो जाएगा तेरा एक्सरेट पे, चल बड़ा क्वेश्चन का आंसर फटाफट। Ideal time for the external cephalic version, external cephalic version करने का सही समय पूछ रहा है, कब करते हैं एक्सटर्नल सिफेलिक वर्जन, कौन सा समय सही रहेगा उसके बारे में बात कर रहा है। Amitabh Patel, God bless you बच्चे। आ गया आंसर। चलो अब देखते हैं क्या हुआ। ये जो एक्सटर्नल सिफेलिक वर्जन होता है, मेरी बात समझना, अगर किसी को ब्रीच प्रेजेंटेशन है, अगर किसी को ब्रीच प्रेजेंटेशन है तो इस कंडीशन में क्या होता है कि मैं चाहता हूं कि ब्रीच को मैं कोशिश करता हूं कि मैं वर्टेक्स में कन्वर्ट कर लूं, तो मैं चाहता हूं हेड नीचे की तरफ आ जाए, जो वहां पे बटक्स नीचे की तरफ है वो हेड नीचे की तरफ आ जाए। तो मैं क्या करता हूं कि याद रखना, जैसे ही छत्तीस वीक कंप्लीट होते हैं, जैसे ही छत्तीस वीक कंप्लीटेड, छत्तीस वीक कंप्लीटेड होते हैं, तो याद रखना छत्तीस वीक पूरा होते ही मैं क्या करता हूं, ब्रीच को टर्न करके मैं सिफेलिक या वर्टेक्स बनाने की कोशिश करता हूं, और मैं बिना हाथ को अंदर इंसर्ट किए दोनों हाथों को एब्डोमेन पे रख के मैं उसको धीरे धीरे रोटेट करता हूं। धीरे धीरे रोटेट करके मेरी कोशिश होती है कि बच्चे मैं इसको क्या करूं, मैं इसको टर्न कर दूं, किससे, ब्रीच से लेके सिफेलिक यानी वर्टेक्स के अंदर, जिससे कि नॉर्मल डिलीवरी होने की संभावना बढ़ जाए। मैं ये नहीं कह रहा कि ब्रीच में नॉर्मल डिलीवरी नहीं होती, ब्रीच में सिजेरियन होता है, ऐसा बकवास है। ब्रीच के अंदर भी नॉर्मल डिलीवरी होती है, पर उसे कराने के लिए एक्सपर्ट, ज़्यादा ज़्यादा एक्सपर्ट व्यक्ति चाहिए होता है। थोड़ा मुश्किल है पर हो सकती है ब्रीच के। समझ में आ रहा है बच्चे? सारी ब्रीच में नहीं हो सकता, पर कॉमनली ब्रीच में देखने को मिलता है। तो आप ये चाहते हो कि अगर सिफेल, अगर ये जो जो ब्रीच प्रेजेंटेशन है, अगर वो सिफेलिक या वर्टेक्स हो जाएगा तो काम चल जाएगा। तो आप दोनों हाथों को टर्न करके धीरे धीरे इसको रोटेट जो कर रहे हो, और छत्तीस वीक पूरा होने के बाद करते हो, यानी छत्तीस वीक पूरा होने के बाद, उससे पहले उससे पहले करने की जरूरत नहीं है। अगर चौंतीस, बत्तीस, छत्तीस वीक पर किसी को ब्रीच प्रेजेंटेशन है तो ऑटोमेटिकली स्पॉन्टेनियसली उसके सिफेलिक में होने के चांसेस हैं। यानी छत्तीस वीक तक हम वेट करते हैं कि जो ब्रीच है वो अपने आप किस में आ जाए, सिफेलिक में आ जाए। रोटेट होता रहता है बेबी, बेबी रोटेट होता रहता है, तो हम चाहते हैं कि शायद अपने आप ही आ जाए। पर छत्तीस वीक के बाद मैं जानता हूं कि एमनियोटिक फ्लूइड जो है, छत्तीस वीक पर क्या होता है, एमनियोटिक फ्लूइड की मात्रा और कम होने लगती है। अब उसमें इतना स्पेस नहीं है कि उसे अपने आप घूम सके और वो अपने आप फ्लोट होकर नीचे आ जाए। इसलिए क्या करते हैं कि हमने छत्तीस वीक वेट कर लिया, और जैसे ही सैंतीस वीक स्टार्ट हुआ मैंने क्या कर दिया, उसको एक्सटर्नल सिफेलिक वर्जन कर दिया। और मैं छत्तीस वीक से पहले इसलिए नहीं कर रहा था कि आप इसको अगर बहुत पहले कर दोगे तो अगर आप पहले इसको ब्रीच से कहां लाओगे सिफेलिक, सुबह उठोगे तो वापस ब्रीच हो जाएगा वो। तो अगर बच्चा रोटेट हो रहा है तो आपने पूरी मेहनत करके उसको ब्रीच से क्या बनाया, सिफेलिक या वर्टेक्स बनाया, तो वो तो वापस हो जाएगा।
क्लियर? तो आपसे पूछा जाए कि 36 वीक से पहले क्यों नहीं करते हैं, क्योंकि अगर आप उससे 36 वीक से पहले कर दोगे तो इसका मतलब है कि जो बच्चा अभी जो रोटेट हो रहा है आप उसे ब्रीच से सिफेलिक करके छोड़ दिया, दो दिन बाद देखोगे वापस ब्रीच हो जाएगा, इसीलिए नहीं करते। और ध्यान रखिएगा फोर्सफुली नहीं करते, अगर आपने फोर्सफुली कर दिया तो प्लेसेंटा के रप्चर होने की संभावना ज्यादा है, जिस वजह से जिस वजह से एब्रप्टियो प्लेसेंटा हो सकता है और इसमें एपीएच के कॉज बन जाते हैं। तो फोर्सफुल नहीं करते हैं, बहुत जेंटली करते हैं, ऐसा याद रखिएगा, ऐसा याद रखिएगा, ऐसा कि आपको बहुत जेंटली करना है, यूँ नहीं कि अभी ठीक करे देता हूं आजा और पूरी स्टेयरिंग काट दिया आपने, ऐसा नहीं करना है, धीरे धीरे करना है, तो बिना किसी तकलीफ दिए आप इसे कर सकते हो। ठीक है बच्चे, testseries नहीं देते बेटा, एग्जाम प्रेप पे मिलती है। ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन समझें। तो अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे ये रहा, फटाफट क्वेश्चन को पढ़े और आंसर करें। इंटरनल पॉडलिक वर्जन का टाइम बता दो। इंटरनल पॉडलिक वर्जन बेटा इस बात पे डिपेंड करता है कि प्रेजेंटेशन ट्रांसवर्स है ऑब्लिक है। ठीक है गणपत, यहाँ ऐप लॉगिन होगा, मैसेज कर देना मुझे, मैं देख लूंगा। ठीक है बच्चे, अब पढ़ाई करो। छत्तीस वीक टर्म और प्री टर्म, तू बता सुरेश हो जा, तुझे क्या लगता है? कंफ्यूज मत होना, मैं वापस बता दूं, मैक्सिमम एमनियोटिक फ्लूइड का लेवल, ये बहुत कंट्रोवर्शियल क्वेश्चन है, इसमें बहुत बहस होती है, कंट्रोवर्सी है इस क्वेश्चन के अंदर। अरे हाँ या ना, मैक्सिमम एमनियोटिक फ्लूइड का लेवल कौन से वीक पे होता है? देखो कंट्रोवर्सी करो तो कर लो, बाकी भाई का ज्ञान ये है कि चौंतीस वीक पे होता है, और तुम ये टिक कर दोगे तो तुम्हें एक नंबर मिल जाएगा NORCET के अंदर। तो मैक्सिमम एमनियोटिक फ्लूइड का लेवल चौंतीस वीक पे होता है, ये याद रखिएगा। वेरी गुड, आंसर आने लगे। आजाद सेन <laughs> कह तो रहा हूं एक आंसर देना है, चौंतीस वीक दे देना अगर आप चाहते हो कुछ भला।
वेरी गुड। चलें अब बात करते हैं इस क्वेश्चन के पेन, कानों में पेन होने लगता है तो कानों में पेन किस डेसिबल पे होता है और कौन सी कंडीशन किस डेसिबल पर पेन पैदा करती है, तो इसके बारे में याद रखिएगा जो जो बता रहा हूँ, ठीक है। अगर कोई कहे आपसे कि विस्पर है, कानों में फुसफुसाहट है, ये वो वाला विस्पर है, ठीक है, तो अगर कानों में फुसफुसाहट की आवाज़ जो होती है वो कितने डेसिबल की होती है, तो 20 से 30 डेसिबल। एग्जाम में क्वेश्चन आया था, याद रखिएगा, ऐसे हल्के में मतलब तुम्हें लगेगा क्या ही बोल रहा, इतना इजी क्वेश्चन तुम्हें लगेगा इजी है, तुम्हारे आंसर नहीं आ रहा तो कैसा इजी आएगा। आपने कहा सर नॉर्मल कन्वर्जेशन की जो आपस में हम बातचीत करते हैं, कन्वर्जेशन करते हैं, उसका कितना डेसिबल होता है, तो नॉर्मल कन्वर्जेशन का डेसिबल होता है 60 से लेके 70। आपने कहा सर एक बात बताओ मुझे, ये जो आपसे कहे कि पेन कौन से डेसिबल पे होने लगता है, तो पेन जो डेसिबल है वो है 140, 140 डेसिबल पे पेन होने लगता है। आपसे पूछा जाए temporary hearing loss, temporary hearing loss कितने साउंड पे हो सकता है, तुरंत हो जाए, टेम्पररी हियरिंग लॉस हो जाए इमीडिएट, पर टेम्पररी हो। मोस्ट कॉमन फ्रिक्वेंसी कौन सी है, 4000 से लेके, फ्रिक्वेंसी है, डेसिबल नहीं कह रहा हूँ, ये फ्रिक्वेंसी कह रहा हूँ, डेसिबल नहीं कह रहा। फ्रिक्वेंसी 4000 से लेके 6000 हर्ट्ज पर ये टेम्पररी बहरा कर देता है कुछ समय के लिए। आपने कहा सर ठीक है, ये बताओ सर डेली का, डेली जो है वो मैक्सिमम टॉलरेबल, जो टॉलरेबल किया, जिसे टॉलरेट कर सकें, tolerable maximum, daily maximum tolerable without damage of hearing, without, without hearing damage, बिना हियरिंग डैमेज के, बिना हियरिंग डैमेज के daily maximum tolerance without hearing damage कितने साउंड पर होती है? आंसर है 85 से 90। आपने कहा एक आंसर बताओ तो 85। आपने कहा सर तेज आवाज से थकान होने लगती है, इसे कह देते हैं ऑडिटरी फैटिग। ऑडिटरी जो फैटिग होता है, जो आवाज की वजह से थकान होती है, वो कितने साउंड पे आती है? आंसर है 90 डेसिबल। कितने पे आती है? 90 डेसिबल पे।
आपने कहा कितने से ऊपर साउंड पर टिम्पेनिक मेम्ब्रेन रप्चर हो जाती है? टिम्पेनिक मेम्ब्रेन समझ में आ रहा है बच्चे? तो टिम्पेनिक मेम्ब्रेन, टिम्पेनिक मेम्ब्रेन ये जो रप्चर होती है वो रप्चर कितने साउंड पर होती है? टिम्पेनिक मेम्ब्रेन जो रप्चर होती है वो कितने साउंड पर होती है? 150 से लेके 160 डेसिबल, और इसे कहते हैं permanent mechanical damage, permanent mechanical damage. Hospital के वार्ड में कितनी आवाज़ मेंटेन होती है? हॉस्पिटल में जो वार्ड होते हैं, हॉस्पिटल में जो वार्ड होते हैं उसमें कितना साउंड की डेसिबल को मेंटेन करके चलता है? 20 से लेके 35 डेसिबल की साउंड को मेंटेन करते हैं। ये सारी चीज़ें आप इसलिए मैं बता रहा हूँ कि आपने कॉपी में लिख लिया होगा। चले बेटा, वेरी गुड, क्लियर। तो फटाफट बेटा आपको मिल गया। तो 30 से 35, तो आइए सारी चीज़ें जो मैंने बोली हैं ये आपकी कॉपी में होनी चाहिए थी। अब आपने कहा सर पेन बता दो, पेन बता दिया, 140 डेसिबल पर पेन होने लगता है। मेरी बात आपको समझ में आई? कितने पर टिम्पेनिक मेम्ब्रेन परमानेंट रप्चर हो जाती है, मैंने बता दिया वो भी 150 टू 160। बेटा सारी चीज़ें याद रखनी है आपको। लिख लिया सबने, बहुत अच्छी बात। आगे चलूं, आपका आदेश हो तो बेटा बहुत बढ़िया। Love from AIIMS Udaipur, AIIMS Udaipur क्या बे <laughs> ऐसे मत कर बे, कौन सा एम्स खोल लिया तू उदयपुर में? नेक्स्ट क्लास ओबीजी की ले लो, ले लेंगे ओबीजी की भी, क्या है। ऑल कॉपी पेस्ट हो गया बेटा, सबको कॉपी पेस्ट, गुड। अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे ये रहा, फटाफट क्वेश्चन को पढ़िए और आंसर करिए, कोई बच्चा बिना आंसर करे नहीं रहेगा। हम्म। जीके की क्लास, ओबीजी की क्लास, अच्छी बात है बेटा, और बोलते जाओ, मैं करूंगा कोशिश। संस्कृत की ले लूँ बेटा, एक संस्कृत की थोड़ी सी क्लास ले लेता हूँ मैं। राम राम रामम रामम राम रामंत, पढ़ती पढ़ते पढ़ंतु, ये सब मैं ये भी ले लेता हूँ, सही रहेगा बेटा आप लोगों के लिए। फटाफट क्लास को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, ये काम सबसे पहले कर दिया करो बेटा तुम लोग। और अभी तक जो वेट कर रहे हैं एम्स के प्री का वेट कर रहे हैं, शायद होगा एम्स प्री भी टाइम से होगा।
अरे पढ़ लो। Very good. Most common fungal infection in neonate transmitted by care giver hand. Care giver के हैंड से बच्चों में नियोनेट में सबसे कॉमन होने वाला फंगल इन्फेक्शन कौन सा है? जल्दी बताओ। आंसर है Candida parapsilosis. Candida parapsilosis is the most common fungal infection in the neonate by the caregiver hand. Star बना लो, याद रखना, कुछ नई चीजें कॉपी में लिख लीजिएगा आप। आपने कहा सर ठीक है, मतलब, मतलब ये कह रहा है कि most common fungal infection in neonate transmitted by care giver hand, याद रहेगा। क्या नाम है? कैंडिडा पैराप्सिलोसिस। अब कैंडिडा पैराप्सिलोसिस एक्चुअल में होता क्या है, कोई पूछेगा इसके कॉज बता दीजिए आप, तो कॉज में मैं इसका पहला कॉज बता देता हूं जो इसमें लिखा हुआ है, और वो है contaminated hand of health care worker. तो एक तो क्या होता है, ये कंटामिनेटेड हैंड से होता है, contaminated hands of, contaminated hands of health care worker, क्योंकि इसके हाथ पता नहीं कहाँ कहाँ जाते हैं, तो इस वजह से फंगस इन्फेक्शन नियोनेट में लग सकता है। आई बात समझ में? और सर किस वजह से हो सकता है? जो आपने बच्चे को प्रोस्थेटिक डिवाइस लगाई है, जो बच्चे को प्रोस्थेटिक डिवाइस लगाई है किसी भी रीजन की वजह से, जैसे हियरिंग डिवाइस होती है, कोई भी डिवाइस है जो प्रोस्थेटिक डिवाइस आप लगाते हो उस वजह से हो सकता है, और एक इंडवेलिंग कैथेटर, कैथेटर लगाने की वजह से हो सकता है, याद रखिएगा। तो इंडवेलिंग कैथेटर की वजह से नियोनेट में जो फंगल इन्फेक्शन सबसे ज़्यादा है उसका नाम है पैराप्सिलोसिस। समझ में आ रहा है क्या? रे नहीं आ रहा, आ रहा होगा कैथेटर, कैथेटर। तो इंडवेलिंग कैथेटर इन वजह से भी हो सकता है। अरे हाँ या ना बच्चे?
मीनाक्षी गॉड ब्लेस यू बच्चे। समझ में आ रहा है? अरे कोई नहीं, लिख लीजिएगा मैं जो कह रहा हूँ, जिनको नहीं आ रहा। बहुत इंपॉर्टेंट चीज आने वाली है। और बताऊं, ये है मेरा पर्सनल फेवरेट कॉज, इसको आप स्टार बना के लिख लेना कि हाँ, ये, ये जो पैराप्सिलोसिस है इसका और कौन सा कॉज है। तो अगला कॉज है इसका हाइपर एलिमेंटेशन सॉल्यूशन। क्या है? Hyper, hyper alimentation, hyper alimentation solution. अब आपने कहा ये क्या बीमारी बता दी, मैं बता देता हूँ। हाइपर एलिमेंटेशन सॉल्यूशन, जिस किसी बच्चे का, जिस किसी बच्चे का इंटेस्टाइनल ट्रैक न्यूट्रिएंट्स को प्रॉपर एब्जॉर्ब नहीं कर पाता, उनको न्यूट्रिएंट्स की फॉर्म में, न्यूट्रिएंट्स फॉर्म के अंदर उसमें वेन के अंदर डाला जाता है, इसे कहते हैं हाइपर एलिमेंटेशन सॉल्यूशन। यानी जिस किसी बच्चे में, जिस किसी बच्चे में इंटेस्टाइनल ट्रैक के अंदर न्यूट्रिशनल एब्जॉर्ब नहीं होते, उसके अंदर न्यूट्रिशन को, न्यूट्रिएंट्स की एक फॉर्म को वेन के थ्रू अंदर डाला जाता है। इस प्रकार का सॉल्यूशन कहलाता है हाइपर एलिमेंटेशन सॉल्यूशन। किस बच्चे में, दोबारा बोल देता हूं, किस बच्चे की बात कर रहा हूं, उस बच्चे की बात कर रहा हूं जिस बच्चे में जीआई ट्रैक के अंदर एब्जॉर्प्शन नहीं होता। आपने कहा सर इसका एग्जाम्पल बता दीजिए, किसका? हाइपर एलिमेंटेशन सॉल्यूशन का। इसमें हम फैट देते हैं और फैट में भी कौन सा देते हैं, नाम पता होगा, इंट्रालिपिड कहते हैं इसको। क्या कहते हैं? इंट्रालिपिड। तो एक तो इंट्रालिपिड देते हैं और इसमें क्या देते हैं, कंसंट्रेट ग्लूकोज एंड प्रोटीन। तो इसमें कंसंट्रेशन क्या दिया जाता है, ग्लूकोज और प्रोटीन दी जाती है, याद रखना। तो इसे कहते हैं हाइपर एलिमेंटेशन सॉल्यूशन। एक तो इंट्रालिपिड दिया जाता है और हाई कंसंट्रेशन ग्लूकोज और प्रोटीन दी जाती है। इस वजह से होता है कौन सा, कैंडिडा पैराप्सिलोसिस। आपने कहा इलाज बता दीजिए, आपने फंगस तो लगवा दिया, इलाज बता दो क्या इलाज है। फ्लूकानोल जो देते हैं बच्चे, याद रखना, फ्लूकानोजोल, फ्लूकोनोजोल देते हैं, तो फ्लूकोनाजोल इसमें दिया जाता है। आपने कहा कैसे दिया जाता है, लोडिंग डोज जो देते हैं बच्चे को वो 12 से 25 एम जी पर केजी देते हैं, 12 से 25 एम जी पर केजी दिया जाता है। ये तो हो गया लोडिंग डोज। अगर मेंटेनेंस डोज के बारे में पूछे कि इस फंगल इन्फेक्शन बचाने के लिए मेंटेन डोज कितना देते हैं, तो 6 से लेके 12 M G, M G, M G पर के जी है बच्चे, तो एम जी नहीं, एम जी पर के जी, और ये है 6 से 12 एम जी पर के जी पर डोज, ये इसका मेंटेनेंस डोज है। और कोई दवाई दे सकते हैं, एम्फोटेरिन बी भी दे सकते हैं, तो आपने कहा वो बता दीजिए। तो एम्फोटेर, समझ में आ रहा है बच्चे, तो एम्फोटेरिसिन, एम्फोटेरिसिन बी आप ये जो दे रहे हो ये कितना दोगे, आंसर है 5 से लेके 7 एम जी, 5 टू 7 एम जी पर के जी दिया जाएगा, आपको ये याद रखना है।
तो ये सारे जो दो दवाई बताई हैं, दोनों दवाई आप दे सकते हो कैंडिडा पैराप्सिलोसिस के इलाज के लिए। लिख लिया? बहुत बढ़िया, सबने लिखा, परफेक्ट। इतना समझ में आ गया बच्चों? आगे चलूं? आंसर मिल गया, आंसर डी। चलो अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे ये रहा, फटाफट क्वेश्चन को पढ़िए और आंसर करिए। हाँ हो सकते हैं बैक्टीरिया ट्रांसमिट। अनिल पंत बेटा पूरा तो पढ़ा चुका हूँ मैं आपको, कई बार पढ़ा चुका हूँ नियोनेटल सेप्सिस यार। तो हमारे ए आंसर का क्या हुआ? तुम्हारा ए आंसर शहीद हो गया, बहुत बुरा हुआ उसके साथ। मैंने बचाने की बहुत कोशिश करी पर तुमने थोड़ी देरी कर दी उसको लाने में मेरे पास, तो ए ऑप्शन हमारे बीच में नहीं रहा, बहुत दुख के साथ कहना पड़ रहा है। तो डी ऑप्शन गया था उसका। सर मेरी सिस्टर कह रही है एम्स में जॉब लगाए और फिर एमपीडिया वाले से मिलने का मौका पाए। बेटा जब हो जाए तो पेरेंट्स के साथ आना, बड़ी खुशी मिलती है पेरेंट्स को खुश देखकर। वेरी गुड। लॉक कर दूं मैं? सी लॉक कर दूं? सी को लॉक कर दूं? ठीक है। बी को लॉक कर दूं? सी और बी दोनों को लॉक कर दूं? ये तो और खुशी की बात है। दो दो लॉक करवा दो। MOSB is better than NCLEX for NORCET, for question MCQ purpose के लिए, थ्योरी के लिए एनक्लेक्स बेटर है। डी को लॉक कर दूं तो डी को लॉक कर दूं, बी को लॉक कर दूं, सी को लॉक, कितने लॉक को? ए को लॉक कर दूं, बहुत बढ़िया, गॉड ब्लेस यू ऑल, बहुत बढ़िया। तो पहले बी को तो मैं लॉक कर ही देता हूँ, तो बी तो हो गया लॉक। और बताओ फटाफट किस किस को लॉक करवाना है? बी तो लॉक कर दिया, एक लॉक हुआ, जल्दी बताओ फटाफट, ताले ले खड़ा हूं मैं, कहाँ कहाँ लॉक लगाऊं? बी में तो लॉक लग गया, और बताओ जल्दी बताओ फटाफट। वेरी गुड, हो गया लॉक, परफेक्ट।
अच्छा अच्छा ए को लॉक कर दो, हो गया ए को लॉक। <clears throat> बहुत अच्छी बात। डी को लॉक करूँ? डी को लॉक करना है, जल्दी बताओ किसको लॉक करूँ? डी को? डी को करूँ? वेरी गुड, कर दूँ डी को लॉक? चलो कर दिया, डी को लॉक कर दिया, डी सही है। <laughs> जैसे ही मैंने बोला डी को लॉक कर दो, जो डी वाले हैं वो कंफ्यूज हो गए कि डी को काट नहीं दे कहीं ये। <laughs> नहीं काट वाट नहीं रहा, सही है, डी सही है। चलो कोई बात नहीं। जानते हो वेंटोस क्या होता है? <clears throat> वैक्यूम होता है, जानते होंगे वैक्यूम। मैंने कहा कैसे लगाते हैं? ऐसे लगाते हैं। आपने कहा कहाँ लगाते हैं वैक्यूम को? एंटीरियर फोंटानेल से 6 सेंटीमीटर पीछे और पोस्टीरियर फोंटानेल से 3 सेंटीमीटर आगे आपको वेंटोस लगाना होता है। दोबारा सुन लीजिए, लोकेशन पूछेगा, लोकेशन एंटीरियर फोंटानेल से 6 सेंटीमीटर पीछे लगाते हैं, पोस्टीरियर फोंटानेल से 3 सेंटीमीटर आगे लगाते हैं। तो यहाँ लगाया जाता है वेंटोस या वैक्यूम कहते हैं। समझ में आ रहा है ना बच्चे? हाँ सर आ रहा है वेंटोस के बारे में और कुछ बता दीजिए। तो वेंटोज को आपसे याद रखना कि वेंटोज में 15 से 20 मिनट के अंदर, 15 से 20 मिनट के अंदर 3 पुल अलाउ है मात्र। ये अलाउ है, तेरे हाथ में नहीं है कि बुआ की शादी में नहीं आया कि एक बार और लगा देता हूं। अगर इसके बाद भी ये बच्चा बाहर नहीं आ रहा, then go with caesarean section. चौथा पुल अटेम्प्ट नहीं करते, 3 ही पुल करते हैं, 3 बार ही खींचते हैं। अगर तीसरी बार से भी नहीं खींच रहा तो फिर सिजेरियन को भेज दीजिए। 2 बार अभी ठीक करो, एक मौका दीजिए, अभी एक, एक बार तो निकल ही आया, इतना सा रह गया है, रहने दे भैया, 3 बार तू कर चुका, चौथी बार अप्लाई नहीं करते। समझ में आ रहा है बच्चे? क्लियर है? अब आपने कहा सर ठीक है, 3 पुल से बाहर नहीं आए तो मैं क्या करूंगा, फिर मैं सिजेरियन सेक्शन की तरफ जाऊंगा। सर आपसे पूछा जाए कि कौन-कौन सी पोजीशन में आप इसको, कौन-कौन सी पोजीशन के अंदर आप वैक्यूम को यूज कर सकते हो, तो बच्चे ऑक्सीपीटो एंटीरियर में यूज कर सकता हूँ, ऑक्सीपीटो पोस्टीरियर में यूज कर सकता हूँ, पर इसे कभी फेस प्रेजेंटेशन पर यूज नहीं करते। अगर फेस पे ही लगा दिया वैक्यूम तो चपटा सा मुंह बाहर आया, समझ में आ रहा है? तो फेस प्रेजेंटेशन पे वैक्यूम यूज नहीं करते आप। एंटीरियो ऑक्सीपिटो एंटीरियर और ऑक्सीपिटो पोस्टीरियर दोनों पोजीशन में कर सकते हो, बट आप फेस पर इसे अप्लाई नहीं कर सकते।
बीच में अटकेगा, बीच में नहीं अटकेगा भाई, ऐसे कैसे अटकेगा, समझ आ रहा है? याद रहेगा बेटा वैक्यूम के बारे में क्वेश्चंस? वेरी गुड, नक्शा बिगड़ जाएगा। हाँ, इतनी अच्छी खासी शक्ल खराब कर दोगे तुम। और बताओ, इसमें कुछ पूछना है? हाँ भी ठीक कर देता हूँ मैं। प्रेशर के बारे में बच्चा पूछ रहा था, प्रेशर मैं वापस से बता देता हूँ। देखो प्रेशर इनिशियली 0.2 केजी पर सी एम स्क्वायर लगाते हैं, बाद में मैक्सिमम 0.8 केजी पर सी एम स्क्वायर लेते हैं। कुछ कहते हैं मीटर स्क्वायर होता है, पर सी एम स्क्वायर ही होता है। ये जो प्रेशर है वो आप इनिशियली ले रहे हो, ये जो प्रेशर लगा रहे हो वैक्यूम के थ्रू, इनिशियली कितना लगाते हो? इनिशियली, इनिशियली जो प्रेशर लगता है वो 0.2 केजी पर सी एम स्क्वायर लगता है। और ये जो मैक्सिमम है वो कितना लगता है? मैक्सिमम लगता है 0.8 केजी से C M square, 0.8 KG C M square लगता है। ठीक है बच्चे, क्या नाम है इसका? ये है वैक्यूम जो आप यूज कर रहे हो। <clears throat> बता तो दिया प्रेशर पे, और कितना प्रेशर आ रहा है तेरे को? ठीक है, आगे चलूं, अगला question, the next question on screen. अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ चुका है, फटाफट क्वेश्चन को आंसर दीजिए और बताइए। कोई बच्चा ज्यादा समय परेशान करे बिना इस क्वेश्चन का आंसर देगा। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, जल्दी। Under ICDS child age six month to six year get, बताओ फटाफट। अंडर आईसीडीएस, आईसीडीएस की पूरी क्लास में ले चुका हूं, आप याद रखिएगा। आईसीडीएस के अंदर जो बच्चे हैं छः महीने से छः साल तक के, उनको कितनी किलो कैलोरी मिलती है बताओ फटाफट। वेरी गुड, इसमें भी कंफ्यूजन है, 600, 400, 500, 800, बहुत बढ़िया। हर क्वेश्चन में कंफ्यूजन है, कह रहा है 700, 700 तो ऑप्शन ही नहीं, चतुर्भुज। वेरी गुड, क्लियर। चलो अब बताता हूँ आईसीडीएस के बारे में, वैसे मैं पूरी क्लास ले चुका हूँ, फिर भी अगर आप कह रहे हो तो एक बार और बता देता हूँ, याद रखना। अगर बच्चा माल नरिश्ड है, अगर बच्चा माल नरिश्ड है जो कि नॉर्मल नहीं होता, अगर बच्चा माल नरिश्ड है तो पूछा जाए कैलोरी कितनी देते हैं, तो 800 किलो कैलोरी देते हैं। और प्रोटीन कितनी देते हैं माल नरिश्ड बच्चे को आईसीडीएस प्रोग्राम में? आंसर है बी, आंसर है 20 से 25 ग्राम।
क्या देते हैं? 20 से 25 ग्राम। अगर कोई कहे प्रेग्नेंट लेडी है, प्रेग्नेंट है और लैक्टेटिंग है, प्रेग्नेंट और लैक्टेटिंग लेडी होती है आईसीडीएस में, उसको कितनी प्रोटीन एक्स्ट्रा दी जाती, कितने कैलोरी एक्स्ट्रा देना है, तो कैलोरी होता है 600 जो आप इसको एक्स्ट्रा देते हो, और प्रोटीन इसको देते हैं 18 से 20 ग्राम एक्स्ट्रा। अरे हाँ ना, ये जो एडोलसेंट लड़कियां होती हैं, एडोलसेंट, समझ में आ रहा है क्या बच्चे? एडोलसेंट जो लड़कियां होती हैं, एडोलसेंट जो गर्ल होती हैं, उन्हें आप कितनी प्रोटीन कैलोरी नॉर्मल उतनी देते हैं जितनी इसमें कोई एक्स्ट्रा कैलोरी नहीं देनी पड़ती। पर कोई पूछा जाए, फिर भी पूछे तो कितना देना है, तो 500। कितना देना है? 500 देना है, ठीक है बच्चे। बट अगर से पूछा जाए कि प्रोटीन कितना देते हैं, तो प्रोटीन 20 से 25 ग्राम दी जाती है। अब बात करते हैं बच्चों की, जिसका क्वेश्चन है, बच्चा 6 महीने से लेके 6 साल तक का बच्चा है, 6 महीने से लेके 6 साल तक का बच्चा है, इसे कैलोरी कितनी दी जाएगी? 500। अरे हाँ है ना, और इसे प्रोटीन कितनी दी जाएगी? 12 से लेके 15 ग्राम। आई होप आपको मेरी बात समझ में आ रही होगी। तो बेटा ये जो आपको आंसर मिला है, आपको कौन सा मिला है? 6 महीने से 6 साल वाला, और 6 महीने से 6 साल वाला कितना होता है? आंसर है 500। ये रहा मेरा 500। अब तो आपको मिल गया हो 500 500। अभी भी इसी कर रहे हो तुम, बड़े वाले हो बे। क्लियर है? लिख लिया सबने? लिख लिया होगा। आई होप आप मेरी बात समझ पा रहे हो। <clears throat> परफेक्ट, आगे चलो। क्लियर? चलो लिख लिया सबने? अरे कॉपी में लिख लिया क्या? लिख लिया होगा। अगर हम बराबर ध्यान दे रहा है कौन कौन ऑप्शन चेंज कर रहा, सही है बेटा क्रम। सर अपनी वाली मैसेज नहीं कर रही, लग रहा है क्लास नहीं ले रही, क्या करें? कौन है? रंगभूमि राजस्थान। अच्छा अच्छा, कोई बात नहीं, किसी और की क्लास ले रही होगी। सर इस टी शर्ट वाली क्लास ने मेरी लाइफ बना दी, love you from Meghalaya, God bless you बच्चे। आर्यन, आर्यन वैष्णव जीता रहे। साइकेट्रिक की क्लास ली थी मैंने इसमें। चलें अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे रहा, फटाफट बताओ बच्चे। सर कॉन्स्टिपेशन में कितना प्रेशर लगता है? जितना जोर लगाएगा तो उतना ही, जब तक लगा, जब तक रेक्टल प्रोलैप्स ना हो जाए, कांच निकल के बाहर नहीं आ जाए, तब तक लगाता रहे बेटा। बेहतरीन क्वेश्चन है तेरा।
सर आपकी याद होता आती, घर ले चल बेटा। फटाफट क्वेश्चन का आंसर दो। सर आज दाल चावल खाए क्या? फास्ट है मेरा, सैटरडे है, मस्त रहो। Sir explain about Silverman scoring कर दूंगा बेटा, तूने कुछ और मांगा होता तो सब मिलता। भाई के दरबार में अपने बच्चों के लिए सब है। अब इस क्वेश्चन को समझाने से पहले वो याद रखिएगा, मैं बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ा रहा हूँ, इसे कॉपी में लिख लीजिएगा। यूजुअली मैं इस टॉपिक को डिस्कस कम किया है, बट अब मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, इस चीज़ को याद रखना क्योंकि एग्जाम में पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। तो just for a fun side में कर दो, तो आपको ये सारी चीज़ याद रखना है, ठीक है बच्चे। अब मैं जो पढ़ाने जा रहा हूँ ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्लियर है? शुरू करता हूँ, ठीक है बच्चे। अब शुरू करते हैं सिल्वरमान स्कोर। अब कॉपी में जो जो बोल रहा हूँ लिखते जाइएगा, कोई कमेंट बॉक्स में ज़्यादा उल्टी कमेंट मत करो, सिर्फ कॉपी में लिखो जो जो मैं बोल रहा हूँ, ठीक है। इसका पूरा नाम होता है Silverman, Silverman Anderson, Silverman Andrex Anderson retraction score. इसका पूरा नाम होता है सिल्वरमान एंडरसन रिट्रैक्शन स्कोर, जिसको शॉर्ट में कहते हैं सिल्वरमान स्कोर। आपने कहा ठीक, डन। सर काम क्या आता है? यूज्ड इन, आप इसे किस में यूज करते हो? यूज्ड इन, अब आपने कहा किस में? आंसर है assess severity, assess severity of respiratory, assess severity of respiratory distress, respiratory distress in newborn, in the newborn, जितने भी न्यूबॉर्न होते हैं, एंड प्रीटर्म, और जो सारे प्रीटर्म होते हैं, अरे हाँ या ना बच्चे, विदाउट रेस्पिरेटरी सपोर्ट, बिना कोई रेस्पिरेटरी सपोर्ट दिए, विदाउट रेस्पिरेटरी सपोर्ट, बिना रेस्पिरेटरी सपोर्ट दिए आप उस बच्चे का रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस को चेक करना जिस स्कोर के द्वारा किया जाता है, उस स्कोर का नाम सिल्वरमान एंडरसन रिट्रैक्शन स्कोर होता है। क्या मेरी इतनी सी बात आपको समझ में आया बच्चे?
क्लियर? अब आपने कहा सर ठीक है, ये तो मुझे याद हो गया। अब बताइए सर इसमें कितने पैरामीटर होते हैं? इसमें पांच पैरामीटर होते हैं। पांच पैरामीटर कौन कौन से हैं, मेरी बात बहुत ध्यान सुनिएगा जो जो मैं बता रहा हूं। तो पांच पैरामीटर, पांच कंपोनेंट कौन कौन से हैं? सबसे पहला जो कंपोनेंट इसमें होता है वो होता है अपर चेस्ट रिट्रैक्शन। कौन सा होता है? Upper chest retraction, upper chest retraction. दूसरा इसमें कंपोनेंट कौन सा होता है? लोअर चेस्ट रिट्रैक्शन। कौन सा होता है? Lower chest retraction. थर्ड इसके अंदर कौन सा होता है? इसमें होता है जी, कौन सा है बच्चे? जीफी स्टर्नल रिट्रैक्शन। ये जो जीफी स्टर्नल होता है, जीफी स्टर्नल रिट्रैक्शन। चौथा इसमें होता है नेजल फ्लेयरिंग, और पांचवा इसमें होता है ग्रंट यानी ग्रंटिंग। ये होते हैं टोटल पांच पैरामीटर। क्लियर बच्चे? अब आपने कहा सर स्कोर कैसे करते हैं? कुछ को हम जीरो देते हैं, कुछ को हम एक देते हैं और कुछ को हम दो देते हैं। अब आपको ये देखना है एक किसको देना है, जीरो किसको देना है और आपको दो किसको देना है। आप इसको ऐसे समझिए, समझ में आ रहा है बेटा? ये समझ लीजिएगा, फिर आपको किताब में जो मिलेगा मेरी गारंटी है इतना डिटेल में इस भाषा में नहीं समझाया जाएगा। जो भाई समझा रहा है उस भाषा में समझाना किताब के बस की नहीं है, मैं आपको गारंटी बता रहा हूं, ये मेरी खुद की भाषा है। समझ आ रहा है बेटा? आगे चलो, वेरी गुड। अब बात करते हैं कैसे कैसे काम चलेगा वो देखो। सर आप जीरो किसको दोगे, एक किसको दोगे, दो किसको देखो। देखो मेरी बात सुनना, चेस्ट और एब्डोमेन एक साथ राइज हो, जब बच्चा सांस ले तो चेस्ट और एब्डोमेन एक साथ ऊपर आए, एक साथ नीचे जाए, एक साथ ऊपर आए, एक साथ नीचे जाए, इसे स्कोर होता है जीरो। यानी चेस्ट, मैं शॉर्ट में लिख रहा हूं, आएगा नहीं, चेस्ट एंड एब्डोमेन, आप पूरा लिख लीजिएगा, चेस्ट और एब्डोमेन राइज टुगेदर, एक साथ ऊपर नीचे हो। अगर ऐसा कर रहा है तो आप इसको कितना दोगे? आंसर है आप इसको दोगे जीरो। अगर एब्डोमेन आगे चला जाए और हल्का सा चेस्ट पीछे रह जाए, समझ में आ रहा है बच्चे, तो चेस्ट क्या हो गया, चेस्ट क्या हो गया, पीछे रह गया। चेस्ट लेग, लेग मतलब पीछे छूटना, lag behind, chest lag behind abdomen, abdomen थोड़ा सा पहले ऊपर चला जाए और चेस्ट थोड़ा सा बाद में ऊपर जाए तो आप इसको दोगे एक।
बट अगर चेस्ट ऊपर गया तो एब्डोमेन नीचे, एब्डोमेन ऊपर गया तो चेस्ट नीचे, तो ऐसे ऐसे मूवमेंट हो रहा है। मेरी बात सुनिएगा, एब्डोमेन और चेस्ट, जब एब्डोमेन ऊपर है तो चेस्ट पीछे हो जाए, और जब चेस्ट आगे जाए तो एब्डोमेन पीछे हो जाए। अगर ऐसा, वो देखा है सीसो जो झूला होता है, एक बच्चे, दो बच्चे बैठे होते हैं, एक बच्चा ऊपर जाता है तो एक नीचे हो जाता है, एक नीचे तो एक ऊपर हो जाता है। अगर ऐसा चेस्ट और एब्डोमेन में मूवमेंट हो रहा है, चेस्ट ऊपर एब्डोमेन नीचे, एब्डोमेन ऊपर चेस्ट नीचे, अगर ऐसा सीसो जैसा हो रहा है, समझते हो सीसो, सीसो का मतलब क्या होता है बच्चे, ये जो झूला होता है वैसा हो रहा है चेस्ट में और एब्डोमेन में, चेस्ट और एब्डोमेन में वैसा हो रहा है कि चेस्ट ऊपर एब्डोमेन नीचे, एब्डोमेन ऊपर चेस्ट नीचे, तो आप इसको दो नंबर दोगे। कितने नंबर दोगे? दो। एक बात मैं आपको अभी बता दूं समझने से पहले, स्कोर इसमें जितना कम होता है कंडीशन उतनी अच्छी होती है, स्कोर जितना ज्यादा होता है कंडीशन उतनी बदतर होती है। अपगार स्कोर नहीं है ये, ये अपगार स्कोर नहीं है बेटा, ये समझने की कोशिश करो, ये सिल्वरमान स्कोर है। सिल्वरमान स्कोर जितना कम होगा उतना अच्छा बढ़िया है, और जितना ज्यादा होगा उतना बुरा है। सिल्वरमान जितना कम होगा उतना अच्छा, जितना कम उतना अच्छा, जितना कम उतना अच्छा। अपगार जितना कम उतना बुरा, सिल्वरमान जितना कम उतना अच्छा, अपोजिट है अपगार के। समझ में आया बेटा? क्या याद रहेगा? पहला पॉइंट समझ में आया? उल्टा है, अपगार का उल्टा है। कॉपी में माइंड में फिक्स कर लीजिए इस बात को आप। चलूं आगे। आपने कहा सर लोअर चेस्ट रिट्रैक्शन के बारे में बता दीजिए। अगर लोअर चेस्ट रिट्रैक्शन एब्सेंट है तो आप इसको दीजिएगा जीरो, अगर वो मिनिमम है तो आप इसको दीजिएगा एक, और मार्क्ड है, अच्छे से पता चल रहा है कि लोअर चेस्ट रिट्रैक्शन हो रहा है, मार्क्ड है यानी बहुत क्लियर विजिबल है, तो आप इसको दीजिएगा दो। जी फॉर स्टर्नम अगर एब्सेंट है तो आप इसको दीजिएगा जीरो, अगर वो मिनिमम है तो आप इसको दीजिएगा एक, और अगर वो मार्क्ड है, अच्छे से पता चल रहा है कि रिट्रैक्शन हो रहा है, तो आप इसको दीजिएगा दो। अगर नेजल फ्लेयरिंग एब्सेंट है तो आप इसको दीजिएगा जीरो, मेरी बात समझिएगा, अगर वो मिनिमम है तो इसको दीजिएगा एक, और अगर वो मार्क्ड है, अच्छे से नाक फूल रही है और मैं देख पा रहा हूं, इसको दीजिएगा दो। बेटा याद रखना जो भाई बता रहा है तुम्हें।
क्या समझ पा रहे हो आप? आपने कहा डन। सर ग्रंट के बारे में बता दीजिए, अगर ग्रंट है ही नहीं, नन, तो इसको देंगे जीरो। और ऑडिबल है but with the stethoscope, stethoscope से सुनाई दे रही है, वैसे सुनाई नहीं दे रही, ऑडिबल विद स्टेथोस्कोप, तो आप इसको दीजिए स्टेथोस्कोप, स्टेथोस्कोप से सुनाई दे रही है तो इसको देंगे एक, और विदाउट स्टेथोस्कोप सुनाई दे रही है, ऑडिबल विदाउट, विदाउट स्टेथोस्कोप, तो बेटा आप इसको दीजिएगा दो। ये है सिल्वरमान स्कोर, याद रखिएगा। सिंपल भाषा में मैंने कोशिश की इसको चेंज करके रेक्टिफाई करके आप तक पहुंचाने की। और अभी तक जिसने, अभी तक जिसने इस चैनल को, क्लास को लाइक नहीं करा, वो सही समय का वेट कर रहे हैं। मैं पहले ही कह चुका हूँ, सही समय लास्ट NORCET में भी कईयों का निकल गया था, अब ये फिर निकल जाएगा। इतना सही समय नहीं आएगा जितना अब चल रहा है। दिलीप रहेगा नहीं बेटा, बता दिया मैंने एक बार। अरे यार, चेस्ट लेग बिहाइंड एब्डोमेन, देख मेरी बात सुन, चेस्ट और एब्डोमेन एक साथ ऊपर नीचे हों तो ये तो है जीरो। हल्का सा चेस्ट ऊपर चला जाए, एब्डोमेन बाद में आए, इसे कहते हैं, मेरी बात सुन, दो हाथ दिख रहे हैं, चेस्ट एब्डोमेन, सिर्फ तेरे लिए बता रहा हूँ बेटा रहकर, भाई के दरबार में आया तो खाली हाथ नहीं जाएगा। ये एब्डोमेन, ये चेस्ट कर ले, ये घड़ी वाला हाथ चेस्ट है और ये वाला हाथ क्या है, एब्डोमेन। चेस्ट और एब्डोमेन एक साथ ऊपर, एक साथ नीचे, ऊपर नीचे, ऊपर नीचे, जीरो, मस्त है काम। अब आपने कहा चेस्ट थोड़ा सा नीचे और एब्डोमेन थोड़ा सा ऊपर, चेस्ट थोड़ा सा नीचे, एब्डोमेन थोड़ा सा ऊपर। अरे हाँ डॉक्टर साहब, इसका मतलब है एक, और सुन दो, एब्डोमेन ऊपर चेस्ट नीचे, चेस्ट ऊपर एब्डोमेन नीचे, एब्डोमेन ऊपर चेस्ट नीचे, ये दो है। और कितना समझाऊं रे, अरे तुम बहुत बड़े वाले हो बे, दस बार तो बता दिया मैं, अब तो आ गया होगा यार। रहेगा, आया कि नहीं आया बेटा? अरे बता दूंगा सलमा, तू सांस तो ले आई ना। योगेश वैसना बेटा, गॉड ब्लेस यू। चलें, अब नहीं आएगा रहकर, तब से मेरे कान खा रहा था। देख रहे हो, ऐसे लोग होते हैं, भूल जाते हैं काम निकलने के बाद।
अब ठीक है, डन। अब बात करते हैं सर, ये बता दो, मेरी बात ध्यान सुनना सर, इसका मिनिमम स्कोर कितना होता है? तो इसका मिनिमम स्कोर होता है जीरो। इसका मैक्सिमम स्कोर कितना होता है? आंसर है दस। अरे हाँ ना बच्चे, अरे समझ में आ रहा है क्या? अगर स्कोर जीरो से तीन आ रहा है, अगर जीरो से तीन आ रहा है तो इसे हम बेटा बोलते हैं नॉर्मल। क्या बोलते हैं? नॉर्मल या माइल्ड कंडीशन बोल सकते हैं नॉर्मल की जगह। अगर सात या सात से ज्यादा है तो इसको बोलते हैं severe respiratory distress, severe respiratory distress. सात या सात से ज्यादा को बोलते हैं सीवियर रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस। ग्रंटिंग भी बताओ, ये तो एनक्लेक्स, तू तेरा नाम बदल दे सच में यार, तू तेरा नाम है ना वो रख ले। एनक्लेक्स है कैसे क्वेश्चन पूछ रहा है भगवान, तो सच बता रहा हूँ मैं ना, मेरा मन तो ऐसा कर रहा है कि अभी फटाक से तेरे को ना इधर बुला लूँ मेरी तरफ, क्या करूँ। क्लियर? क्लियर? चले? अब मेरी बात सुनो, ये सारी चीज पढ़ ली, इसको ध्यान में रखना। अब क्वेश्चन को पढ़ रहे हैं, अब क्वेश्चन आ जाओ, अपने आप आंसर आएगा। देखो इसकी रेस्पिरेशन रेट छियासी है, इसकी रेस्पिरेशन रेट कितनी है? छियासी। समझ लो बेटा, रेस्पिरेशन रेट का सिल्वर मान में यूज है क्या? सिल्वर मान में क्या सिल्वरमान के अंदर, क्या सिल्वरमान के अंदर रेस्पिरेशन रेट की कोई भी पैरामीटर को यूज किया जाता है? आपने कहा देखो इधर कहीं भी रेस्पिरेशन रेट को यूज नहीं किया गया, इसका मतलब इसका होना ना होना यूजलेस है। तो ये बेवकूफ बनाने के लिए दिया है। पहली चीज, ग्रंटिंग प्रेजेंट, ग्रंटिंग प्रेजेंट है, ग्रंटिंग प्रेजेंट है। अब आपने कहा ग्रंटिंग प्रेजेंट है मतलब, मेरी बात सुनना, ग्रंटिंग प्रेजेंट है मतलब ये कह रहा है कि अगर इसमें ग्रंटिंग है और अगर वो कहता विद स्टेथोस्कोप तो, तो मैं देता एक, खाली ग्रंटिंग लिख दी तो यानी वो ये कह रहा है कि बिना स्टेथोस्कोप के भी सुनाई दे रही है। अगर स्टेथोस्कोप वाला होता तो फिर इसको कितना देता, इसको मैं देता एक। विदाउट स्टेथोस्कोप नहीं लिखा पर सिर्फ ग्रंटिंग लिखा है, इसका मतलब स्टेथोस्कोप है ही नहीं। सर ये कहां लिखा है कि नहीं है? अरे तो जब नहीं दिया है स्टेथोस्कोप तो नहीं है ना वो। अरे हाँ ये तो सही है। तो एक बताओ, आप विदाउट स्टेथोस्कोप सुनते हो तो कितना नंबर देते हो? दो। कितना नंबर देते हो? दो। इसका मतलब इस ग्रंटिंग को मैंने कितने नंबर दे दिए? इसको मैंने नंबर दिए दो। No nasal flaring, nasal flaring नहीं है, zero. Abdomen behind in movement than chest, abdomen और, और एब्डमन में और चेस्ट में एक पीछे रहता है, एक पीछे रहता है। समझ में आ रहा है? बताया था मैंने, एक पीछे रहता है, लेग बिहाइंड, और लेग बिहाइंड का मतलब है एक नंबर देना, तो इसको मैं कितना दूंगा? एक। And minimum intercostal retraction, minimum है तो कितना दूंगा? एक। बताया था ना मिनिमम पे कितना देना है? एक। मिनिमम पे कितना देना है? एक। अब आपने कहा no xiphoid sternal retraction, zero. अब जोड़ लो, दो एक तीन और तीन और एक चार, आंसर गया चार। अरे अब तो आ गया होगा मेरे प्यारे भाइयों, अरे अब तो आ गया होगा, जाग बे सर फटने लगा भाई, अब तो आ गया, आ जाना चाहिए था। और कितना समझाऊं? दो एक एक, ये हुई ना बात। Vishnu Sharma, proud of you बेटा, निकालना आ गया। अब पार्टी तो चलो इसी बात पे। ब्रेन इतना टफ क्वेश्चन आता है क्या? अरे NORCET का ही तो क्वेश्चन है ये। नहीं, अगर दिया नहीं है तो नहीं होगा।
पाँच तो दे तो रखे हैं बे, कौन सा पांचवा नहीं दे रखा? एक दो तीन का तो वैल्यू दे रखी है, दो को जीरो दे रखी है, तो पांच पूरे पैरामीटर दे तो रखे हैं। ए रोशनी पांचों दे रखे हैं बेटा, हे मत करो यार, पाठ जोमेटो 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 मत करो, मजाक कर रहा हूं। आगे चलूं, चलो अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे ये रहा, फटाफट क्वेश्चन को पढ़िए और आंसर करिए सारे बच्चे। कोई पैरामीटर मेंशन नहीं है तो जीरो देना, उसे नॉर्मल मानेंगे। सबीर, अपगार स्कोर में जो पैरामीटर नहीं होता उसको नॉर्मल मानते हैं, तो कितना नंबर देते हैं? दो। और अगर यहां सिल्वरमान में कोई भी पैरामीटर नहीं दे रखा, इसका मतलब वो नॉर्मल है, नॉर्मल मतलब जीरो। <clears throat> तो जिसको अपगार में दो मानते थे, सिल्वरमान में इसको जीरो मानना है। अर्थात कभी ये कहना चाहता है कि कोई भी डाटा अगर नहीं दे रखा, कोई पैरामीटर की अनुपस्थिति है, तो आप उसमें उसकी जगह जीरो रख दीजिए। बोलो आज के आनंद की जय। समझ में आ गया? Very good. ऐसे ले यादव, ले लिया बेटा तेरा नाम। हाँ हाँ जी बिल्कुल सही कहा, फ्रैंक बीच ही कॉमन होता है, गलत कौन कह रहा है भैया, इतना क्यों परेशान हो रहा है बेटा, सही है आंसर तुम्हारा। जानते हो ब्रीच के बारे में? हाँ जानते होंगे, क्यों ही नहीं जानते, ब्रीच तो बहुत प्रकार के देखे हैं आपने। तो ये ब्रीच, फ्रैंक ब्रीच को एक नाम और ऐसे कहते हैं, एक्सटेंडेड ब्रीच। क्या कहते हैं इसको? एक्सटेंडेड ब्रीच कहते हैं, याद रखिएगा। तो एक्सटेंडेड ब्रीच कह लो या फ्रैंक ब्रीच कह लो, बात तो एक ही है। और ये कौन से में पाया जाता है? ये मोस्ट कॉमनली प्रीमी ग्रेविडा में पहला पाया जाता है। पहली पहली बार प्रेगनेंसी की है उस वाली महिला में ये ज़्यादातर देखने को मिलता है। तो कौन से वाले मिलता है? That is the primigravida. दो प्रकार के ब्रीच होते हैं, कंप्लीट ब्रीच और इनकम्प्लीट ब्रीच।
कंप्लीट ब्रीच और इनकम्प्लीट ब्रीच, समझ में आ रहा है ना? भागीरथ तू आईना के पीछे पड़ा रहा बेटा, पढ़ियो मत। <clears throat> तू यहाँ अलग अलग है ना, गरीबों का वो हो रहा है इमरान चासमी, पढ़ ले बे दिमाग से बंद गोभी। चलें, ओके। ये जो आपको दिख रहा है ना, ये सारे ब्रीच हैं। एक्सटेंडेड ब्रीच को हम क्या कहते हैं, फ्लैंक ब्रीच कहते हैं। आप इसको दिख रहा होगा फ्लैंक ब्रीच में एक्सटेंडेड होते हैं, जो जो लेग है वो एक्सटेंडेड होती हैं। समझ में आ रहा है बच्चे? क्लियर? कंप्लीट ब्रीच है, ये फ्लेक्स्ड ब्रीच है, ये फुटिंग ब्रीच है। कुछ क्वेश्चन है जो आपको ध्यान रखने हमेशा, वो पूछे जाएगा आपसे ब्रीच के अंदर लाई कौन सी होती है, तो बेटा ब्रीच के अंदर लाई हमेशा लॉन्गिट्यूडनल होती है। तो एक क्वेश्चन तो कंफर्म है, लॉन्गिट्यूडिनल होती है, ये बात याद रखना। वो आपसे पूछेगा कि इसका जो प्रेजेंटिंग पार्ट है, ब्रीच में प्रेजेंटिंग पार्ट क्या होता है, तो प्रेजेंटिंग पार्ट कौन सा होता है, आंसर है पॉडेलिक। तो प्रेजेंटिंग पार्ट क्या होता है, पॉडेलिक होता है। कोई पूछेगा डिनोमिनेटर क्या होता है, तो डिनोमिनेटर, डिनोमिनेटर होता है सैक्रम। क्या होता है डिनोमिनेटर, सैक्रम होता है। और पूछेगा मोस्ट कॉमन पोजीशन कौन सी होती है ब्रीच प्रेजेंटेशन के अंदर, तो मोस्ट कॉमन प्रेजेंटेशन होती है left sacral anterior, left sacral anterior, ये होती है मोस्ट कॉमन पोजीशन।
ये सारी चीजें जो आपको ध्यान में रख ली है। फुटलिंग प्रेजेंटेशन में क्या होता है, फुटलिंग के अंदर क्या होता है बेटा, याद रखना कि both thighs and leg are partially extended. Thighs और लेग जो होती हैं वो पार्शियली होती हैं एक्सटेंडेड, समझ में आ रहा है, थोड़ी सी फ्लेक्स थोड़ी सी एक्सटेंडेड। नी प्रेजेंटेशन के अंदर क्या होता है बेटा, नी प्रेजेंटेशन के अंदर हिप्स आर पार्शियली एक्सटेंडेड और knees flexed on one foot और बोथ साइड। समझ में आ रहा है बच्चे? क्लास समझ में आ रही है तुम्हें जीनोमिक की? जीनोमिक का क्लास का जो टेस्ट है ना बेटा, अगर जो बच्चा जीनोमिक को देखने लग जाता है ना, फिर वो उसको और किसी क्लास पसंद नहीं आती, मेरी गारंटी है आपको। समझ आ रहा है बेटा? जो बच्चा जीनोमिक पे क्लास देख रहा है फिर उसे और कुछ पसंद नहीं आता, सारा खेल जीनोमिक पे ऐसे ही हो जाता है। तो आपको ये पता होना चाहिए कि इन दैट कंडीशन अगर आपको चीज़ें मिल रही हैं, ये सब आपको एग्जाम में मिलेंगे लाइनर टू लाइनर। कहते हैं ना बच्चे, सर फ्लेक्स्ड ब्रीच दोबारा बता दो, फ्लेक्स्ड कौन सा है? फ्रैंक, अच्छा फ्लेक्स्ड अभी तो बताया था बेटा। चलो कहते हैं ना वो कौन सी बात है कि किसी शर्त पर तेरे ध्यान से नहीं जाऊंगा, किसी शर्त पर तेरे ध्यान से नहीं जाऊंगा, मैं कभी अपनी मुकाम से नहीं जाऊंगा। जरा ध्यान से मेरे जायके का चुनाव कर, जरा ध्यान से मेरे जायके का चुनाव कर, मुझे चख लिया तो जुबान से नहीं जाऊंगा। याद रखना ये जलवा है कि अगर आपने एक बार चख लिया जीनोमिक का टेस्ट तो फिर वो जुबान से नहीं जाता। समझ आ रहा है बच्चे? और ये मैं साबित कर दूंगा जीनोमिक के आप जो एग्जाम दोगे NORCET का क्वेश्चन आए ना आए हूबहू रैशनल जिसने सुने हैं ना क्लास के, उसका बेड़ा पार है NORCET में सौ परसेंट। जिसने रैशनल सुने हैं जो जो मास्टर ने बोले हैं यहाँ। चलिए बच्चे चलो अगला क्वेश्चन आपके सामने बेटा स्क्रीन पे ये रहा, फटाफट क्वेश्चन को बताएं और आंसर करें।
जल्दी फटाफट, और फटाफट लाइक कर दें। इतनी जबरदस्त मेहनत चल रही है आप लोगों के साथ। हेल्थ स्टैटिस्टिक्स समझ में आ रहा है? I M R, M M R, V M R, T M R, P M R, जितनी एम एम आर हैं सबके बारे में, सबके पिताजी कौन थे। हेल्थ स्टैटिस्टिक्स और वाइटल स्टैटिस्टिक्स के पिताजी के बारे में बात कर रहा है, तो बच्चे बताओ पिताजी कौन थे इसके। जिस दिन मैं रोज नौ बजे आने लग गया ना सुबह, उस दिन यकीन मानिएगा कि अत्र यत्र सर्वत्र सिर्फ भाई का काम होगा सब जगह। वो तो क्या समय का अभाव है मेरे पास, मेन प्रॉब्लम ये है। फिर भी मैं मुझसे जितना हो रहा है ना, I swear मैं उससे डबल आपके लिए कर रहा हूँ। कंडीशन कुछ भी हो, तबीयत कैसी भी हो, फास्ट हो नहीं हो, I always try to give my best to you. Reason है कि तुम कभी हंस लोगे मेरी वजह से तो लगेगा सारा दुख चला गया। क्या पता तुम्हारे चेहरे पे मेरी वजह से स्माइल आ जाए, who knows that. Very good. Question है, आंसर बता देता हूँ, ग्रंट है इसका फादर। अब मैं कुछ और बता रहा हूँ, ये तो क्वेश्चन खत्म हो गया। अब मैं जो बता रहा हूँ इस क्वेश्चन को आप ढंग से समझिएगा जो मैं आपको बता रहा हूँ। क्लियर? अब आपने कहा कौन कौन से, देखो अब मैं बोलते जा रहा हूँ, आप इसे कॉपी में लिखते जाइएगा। फादर ऑफ मेडिसिन हिपोक्रेट्स, समझ आ रहा है? Father of Indian medicine Charaka, समझ आ रहा है, या चरक कहते हैं इसको। मॉडर्न सर्जरी के father Ambrose Pare, modern surgery के फादर एम्ब्रोस पारे या पेरे कहते हैं, क्लियर है। इंडियन सर्जरी के फादर जो हैं सुश्रुता। बैक्टीरियोलॉजी के फादर कौन है? Louis Pasteur. एपिडेमियोलॉजी के फादर कौन है? John Snow. जेनेटिक्स के फादर कौन है? मेंडल। होम्योपैथी के फादर कौन है? Samuel Hahnemann. हेल्थ स्टैटिस्टिक्स के फादर कौन है? John Graunt. E evidence based practice EVM के फादर कौन है? सकेट।
और न्यूट्रिशन के फादर कौन है? Antoine Lavoisier. Antoine Lavoisier is the father of nutrition. तो ये जितने पिताजी थे, जितने मुझे अभी अभी आपको सामने याद आए, उतने मैंने सारे पिताजी आपको बता दिए। एक के बाप को मत छोड़ना, और बाप को तो किसी का छोड़ना ही नहीं है, किसी का बाप हो। लिखा दो सर, अरे ऐसे मत करो यार, मैं बोल तो दिया धीरे धीरे। रॉब NORCET के फादर सर, आप NORCET का पेपर बनाते हो क्या? बिकॉज आप एग्जाम से पहले क्वेश्चन बता देते हो। NORCET 40 में 50 प्लस क्वेश्चन आए थे आपके क्लास से, क्वेश्चन पेडिग्री के भी थे। गॉड ब्लेस यू बच्चे, सब ईश्वर की कृपा है, मेहरबानी, पढ़ लेते हैं, थोड़ा बहुत पढ़ा देते हैं। चले, हाँ रॉबर्ट कोच, दोबारा सुन लो। <clears throat> फादर ऑफ मेडिसिन पूछे या first epidemiologist of this world, पूरे दुनिया का पहला एपिडेमियोलॉजिस्ट पूछे तो आप लिखना है। अब मैं धीरे धीरे बोल रहा हूं, अब मैं दोबारा नहीं बोलूंगा। फादर ऑफ मेडिसिन आप शॉर्ट में लिख लो ना, रफ में। फादर ऑफ मेडिसिन हिपोक्रेट्स, यही था first epidemiologist of this world. Indian medicine का फादर कहलाता है चरक। मॉडर्न सर्जरी का फादर, मॉडर्न सर्जरी का फादर कहलाता है Ambroise Pare. Ambroise Pare father of modern surgery. Hindu god of medicine, Hindu god of medicine Dhanvantari, Hindu god of medicine Dhanvantari. Indian surgery का फादर, इंडियन सर्जरी का फादर है सुश्रुता। एपिडेमियोलॉजी का फादर है जॉन स्नो, एपिडेमियोलॉजी का फादर है जॉन स्नो। <clears throat> जेनेटिक्स का फादर है मेंडल, जेनेटिक्स का फादर है मेंडल। होम्योपैथी का फादर है सैमुअल हैनमैन। हेल्थ स्टैटिस्टिक्स का फादर है जॉन ग्रंट, ये वाला क्लियर है। ईबीएम एविडेंस बेस्ड प्रैक्टिस का है सकेट, और न्यूट्रिशन का है लिवोजियर, ये है न्यूट्रिशन का। समझ में आया? तो याद रखिएगा, मैंने आपको चौथी बार बोल दिया धीरे धीरे करके, अब तो आपने लिख लिया होगा।
क्लियर? आगे चलो, चलो अबे लिख दो, हद हो गई, लिख दो यार, सीरियसली बड़े वाले हो यार तुम। अगला क्वेश्चन करो, जल्दी बताओ फटाफट, क्वेश्चन को आंसर करो फटाफट, क्वेश्चन सारे आंसर दो बेटे। फादर ऑफ बैक्टीरियोलॉजी बता तो दिया, लुइस पाश्चर। मेरे हिसाब से लुइस पाश्चर है, तुम्हारे हिसाब से रॉबर्ट कोच होगा, मुझे पता नहीं, मेरे हिसाब से लुई पाश्चर है। देखो कैसा लगा क्वेश्चन, है बढ़िया वाला, मस्त है ना। देखो, which following statement is true regarding BCG vaccination. BCG vaccination के लिए निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? सत्य पूछ रहा है, आओ देखते हैं सत्य कौन कौन सा है। Distil water use as a diluent for BCG, गलत बात, बीसीजी के लिए डिस्टिल वाटर यूज नहीं करते, नॉर्मल सलाइन यूज करते हैं, तो ये वाला कथन तो गलत है, तो ये वाला कथन गलत है। तो पहले वाले में ए दे रखा है, इसका मतलब ए तो नहीं हो सकता, सौ परसेंट है। W H O recommend Danish one three three strain for vaccine, ये बात एकदम सही है। तो जिस जिसमें चार है वो सही है, तो चार तो तीनों में है।
समझ में आ रहा है? Robert Koch father of modern bacteriology है बच्चे। बैक्टीरियोलॉजी के पिताजी लुइस पाश्चर हैं। काय को इतना परेशान हो रहे हो? चीज़ें सीखने से पड़ती हैं, धीरे धीरे आपको समझ में आ जाएंगी। अगर आपसे पूछा जाए फादर ऑफ बैक्टीरियोलॉजी तो लुइस पाश्चर कर देना, बढ़िया रहोगे। अगर ज़्यादा ज्ञान है तो आप रॉबर्ट कोच कर दीजिए, रॉबर्ट मॉम कर दीजिए, वो कोई बात नहीं। पर अगर बैक्टीरियोलॉजी पूछे तो लुइस पाश्चर ही करना। अगर एक नंबर चाहिए तो बाकी तुम्हारी इच्छा है, आप जो मन में आए करो, मैंने कभी रोका नहीं है, मैं ये कह रहा हूँ ऐसा कर देना। <clears throat> चार वाला सही है। आपने कहा site of injection should be cleaned by spirit, उस जहां आपको इंजेक्शन लगाना है वहां स्प्रिट से साफ करते हैं, गलत बात है, वहां स्प्रिट से साफ नहीं करते, वहां भी नॉर्मल सलाइन से ही साफ करते हैं, कभी स्प्रिट यूज नहीं करते। मेरी बात बहुत ध्यान से सुनना, डिस्टिल वाटर नहीं कर, आपको क्या यूज करना है वहां पर स्प्रिट यूज नहीं करना, वहां पर भी आपको नॉर्मल सलाइन ही यूज करना है। तो स्प्रिट वाला ऑप्शन हो गया गलत, तो जिसमें सेकंड है वो हो गया गलत। अब बचे दो, सी और डी में से कोई एक करना है, वो बता दीजिए। सी और डी में से देखते हैं कौन कौन से हैं। समझ आया बच्चे? सर आपके आशीर्वाद से H B C H Varanasi में ज्वाइन कर लिया है, आपसे बात नहीं हो पा रही है। बेटा कोई बात नहीं, गॉड ब्लेस यू। जब भी अभी आओ बेटा, मैं फ़ोन उठा नहीं पाता, बहुत बिजी रहता हूँ, कभी आओ तो मिल लेना बेटा। स्वागत है आपका जीनोमिक के परिवार में, ठीक है बच्चे। Mantoux test become positive after 48 hour. 48 hours के बाद मॉन्टू टेस्ट पॉजिटिव आ जाता है। मेरी बात ध्यान में रखिएगा, बीसीजी वैक्सीन लगाने के 48 से 72 घंटे, 48 72 मॉन्टू टेस्ट कब पॉजिटिव आता है? 48 से 72 घंटे पे पॉजिटिव आता है, ये बात आपको पता है। तो 48 दे रखा है तो 72 एक ही बात है, 48 72 एक ही बात है, रेंज तो वही 48 दे रखा है, 72 नहीं दे रखा। बहुत जल्दी बेटा ऑफलाइन का बैच शुरू हो रहा है 16-17 मार्च को। Those who are candidate they want for the preparation for NORCET and they give their dedication for 1 year, then please and join the offline batch of NORCET about ESIC, DSSB, all the courses are 16 to 17। Genomic की संस्था पे आपको आके ज्वाइन कर लेना है, ठीक है बच्चे। 48 से 72 घंटे बात है कि 48 से 72 घंटे, तो उसका मतलब यही हुआ कि पॉजिटिव। अब बात है पर वो पॉजिटिव आता है पीपीडी लगाने के बाद, हाँ वो पॉजिटिव आता है प्यूरिफाइड प्रोटीन डेरिवेटिव के बाद, वो बीसीजी लगाने के बाद 72 घंटे में पॉजिटिव नहीं आता। तो ये आंसर भी गलत है सर। तो कब पॉजिटिव आता है ये बीसीजी वैक्सीन लगाने के बाद? बीसीजी वैक्सीन लगाने के बाद 8 से 14 वीक के बाद ये पॉजिटिव आता है। तो हम बीसीजी वैक्सीन के 8 से 14 वीक के बाद मॉन्टू टेस्ट पॉजिटिव आता है, पीपीडी लगाने के बाद 48 से 72 घंटे पे आता है। तो सी वाला ऑप्शन भी गलत है, सिर्फ डी सही है, और सिर्फ डी सही है तो आंसर डी सही है।
क्या मेरी इतनी सी बात मेरे प्यारे बच्चों समझ में आ गई आपको? तो दिल छोटा नहीं करना है बिल्कुल भी, अपने को सबसे पहले तो घबराना नहीं है और एकदम टिके रहना है और मंजिल तक पहुँचना है। ठीक है बेटा, बहुत बढ़िया बात। <clears throat> चलें आगे, चलो अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे ये रहा। The next question on screen, फटाफट क्वेश्चन का आंसर दे दीजिए बच्चे। पीसी बेटा भाई कल वाली क्लास ओपन कर दो। नहीं सॉरी बेटा, क्लास प्राइवेट होने के बाद ओपन नहीं होती, sorry for that, my best wishes for you but it's not possible, मैं नहीं कर सकता वो चीज़ें। सी वालों का मोए मोए हो गया, हो जाता है कईयों का मोए मोए बेटा, उसमें कोई बात नहीं। Diameter engagement in face presentation, face presentation जब होता है तब वो पूछ रहा है निम्न में से कौन सा एंगेजमेंट होता है। सर डेली क्लास होगी नौ बजे, ऑलमोस्ट डेली होगी NORCET तक, कोशिश हमारी यही है कि रोज हो, मैं नहीं आऊँगा कोई और टीचर आएगा, पर कोशिश ये है कि डेली नौ बजे क्लास हुआ करेगी आपकी, कुछ ना कुछ सीखने को मिलेगा आपको, कोशिश यही है। <clears throat> वेरी गुड, आंसर आ गया, सबके आंसर आ रहे हैं अलग अलग, कोशिश करते हैं सही बताने की, सही जगह पे पहुँचने की। ठीक है बेटा, <clears throat> सब एक एक करके आ जाओ। अगर वर्टेक्स प्रेजेंटेशन है बेटा, याद रखना मैं जो एक क्वेश्चन नहीं कराता हूँ, एक क्वेश्चन में कई क्वेश्चन कराना, ये भाई की पहचान शुरू से रही है। तो वर्टेक्स है और वर्टेक्स भी कंप्लीट फ्लेक्शन है, गर्दन अंदर की तरफ मुड़ा हुआ है सर, कंप्लीट फ्लेक्शन कंडीशन के अंदर अगर वर्टेक्स है कंप्लीट फ्लेक्शन के अंदर, तो बेटा कौन सा होगा आप engaging diameter? Sub occipito bregmatic, sub occipito bregmatic होगा इसका प्रेजेंटिंग डायामीटर, इंगेजिंग डायामीटर, जिसका मेजरमेंट होता है 9.5 सेंटीमीटर। एक थोड़ा बहुत ऊपर नीचे चल जाता है, प्लस माइनस पॉइंट फाइव में कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है बच्चे, अगर वो वर्टेक्स कह रहा है, क्या कह रहा है? वर्टेक्स कह रहा है कि प्रेजेंटेशन तो वर्टेक्स है बट इनकम्प्लीट फ्लेक्शन, ऐसे फ्लेक्शन नहीं है, ऐसे फ्लेक्शन है, इनकम्प्लीट है, तो इनकम्प्लीट फ्लेक्शन है, कंप्लीट नहीं है भैया, इनकम्प्लीट फ्लेक्शन है तो फ्लेक्शन ही, मैं मना नहीं कर रहा हूं, तुम तो बुरा मान रहे हो, पर इनकम्प्लीट फ्लेक्शन है तब होता है डायामीटर सब ऑक्सीपीटो, सब ऑक्सीपीटो फ्रंटल। क्या होता है? सब ऑक्सीपीटो फ्रंटल, और इसका डायामीटर लगभग 10 सेंटीमीटर के आसपास होता है।
अगर वर्टेक्स ही है, अच्छा वर्टेक्स में बहुत वैरायटी है, वर्टेक्स में मार्क्ड डिफ्लेक्स, देखो ये है फ्लेक्स्ड, ये है पार्शियली फ्लेक्स्ड, ये है डिफ्लेक्स्ड, समझ आ रहा है। तो अगर डिफ्लेक्स्ड है यानी फ्लेक्शन का अपोजिट है तो इसे क्या कहते हैं, डिफ्लेक्स्ड। तो डिफ्लेक्शन हो रखा है, अगर डिफ्लेक्शन है वर्टेक्स पोजिशन प्रेजेंटेशन में डिफ्लेक्शन है तो इसका डायामीटर होता है ऑक्सीपिटोफ्रंटल। कौन सा होता है, ऑक्सीपिटोफ्रंटल, जिसका डायामीटर होता है लगभग 11.5 सेंटीमीटर। तेरी मेरी बात समझ पा रहे हो भाइयों तुम लोग? अरे भाया इतना समझ रहे हो क्या तुम? बिल्कुल समझ रहे होंगे, काहे नहीं आ रहा होगा, सब आ रहा होगा आपको। <clears throat> क्लियर? चलो और बताओ सर, और यहां तक आ गए हो तो और सुनो, अगर फेस का प्रेजेंटेशन है, अगर फेस प्रेजेंटेशन है विद इनकम्प्लीट एक्सटेंशन, फेस है बट इनकम्प्लीट एक्सटेंशन है, पूरा नहीं हुआ एक्सटेंशन, इनकम्प्लीट एक्सटेंशन है, तो बेटा कौन सा होगा आंसर है सब मेंटो वर्टिकल, सब मेंटो वर्टिकल। समझ आ रहा है बच्चे? सब मेंटो वर्टिकल होगा इंगेजिंग डायामीटर, जिसकी डायामीटर लगभग 11.5 सेंटीमीटर होता है। अगर वो कहे फेस है, सिर्फ फेस है, अरे हाँ है ना, तो होता है सब मेंटो ब्रेगमेटिक। कौन सा होगा? सब मेंटो ब्रेगमेटिक। और सब मेंटो ब्रेगमेटिक कितना होगा बच्चे? आंसर है 9.5 सेंटीमीटर। और अगर ब्रो प्रेजेंटेशन है, अगर ब्रो प्रेजेंटेशन है तो वो होगा मेंटो, मेंटो वर्टिकल। कौन सा होगा? मेंटो वर्टिकल होगा एंगेजिंग डायमीटर, जो लगभग 14 सेंटीमीटर के आसपास होता है। I hope ये सारी चीजें आपको समझ में आनी है। पीसी बेटा पढ़ ले प्लीज, ज़्यादा डिस्टर्ब मत कर, ठीक है? पॉसिबल नहीं है, बार बार नहीं बोल सकता। तो फेस लिखा हुआ है, समझ में आया? अब क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। फेस के लिए पूछा है कौन कौन सा है, फेस में दो बताए हैं, सब मेंटो वर्टिकल और एक बताया सब मेंटो ब्रेगमेटिक। इनमें से कौन सा ऑप्शन मिल रहा है? सब मेंटो ब्रेगमेटिक है, सब मेंटो ब्रेगमेटिक ऑप्शन ही नहीं है, तो सब मेंटो वर्टिकल मिल गया। मैंने कहा कोई तो हाथ आया, भूत भागते भूत की लंगोटी अच्छी। आंसर है, आंसर है बी। सर मेंटो वर्टिकल काहे नहीं कर रहे? मेंटो वर्टिकल मैंने बताया था ब्रो में होता है, जब ब्रो प्रेजेंटेशन होता है तब होता है मेंटो वर्टिकल। सर ऑक्सीपीटो फ्रंटल काहे नहीं बताए? ऑक्सीपीटो फ्रंटल बच्चे याद रखना, जब वर्टेक्स में डिफ्लेक्स होता है, वर्टेक्स हो और डिफ्लेक्स हो तो होता है occipito frontal. Sir occipito mental, occipito mental, occipito mental कोई इसमें सब मेंटो वर्टिकल तो है नहीं, इसका मतलब इसका आंसर क्या जाएगा? बी, सब मेंटो वर्टिकल, क्योंकि सब मेंट, सब मेंटो ब्रेगमेटिक ऑप्शन ही नहीं है। तो बेटा आपका आंसर क्या चला गया? बी। आपने कहा सर कैसे कैसे चेंज होते हैं, मैं बता देता हूं, ध्यान से सुनो। अगर वो कहे आपसे कि वर्टेक्स प्रेजेंटेशन है, कौन सा प्रेजेंटेशन है? वर्टेक्स प्रेजेंटेशन, और ये इसमें क्या लिखा है? सब ऑक्सीपीटो ब्रेगमेटिक, सब एक्सीपीटो ब्रेगमेटिक। इस बच्चे की गर्दन देखिए पूर्ण रूप से ऐसे दबी हुई है, इसे कहते हैं कंप्लीट फ्लेक्शन। अगर कंप्लीट फ्लेक्शन है तो प्रेजेंटिंग पार्ट कौन सा होगा? प्रेजेंट एंगेजिंग डायमीटर ये होगा, और ये बेटा कौन सा दिख रखा है इसमें? ये लिख रखा है सब ऑक्सीपीटो ब्रेगमेटिक, या कंप्लीट फ्लेक्शन होगा। जब कंप्लीट फ्लेक्शन होगा तब की बात कर रहे हैं। सर ऑक्सीपीटो, सब ऑक्सीपीटो फ्रंटल कब होगा? सब ऑक्सीपीटो फ्रंटल तब होता है जब जब बच्चे इनकम्प्लीट फ्लेक्शन होता है। ये जो गर्दन है ये अंदर की तरफ नहीं थोड़ी सी बाहर की तरफ है, तब कौन सा होगा? सब ऑक्सीपीटो फ्रंटल। ये जो ब्रो प्रेजेंटेशन है इसमें मेंटो वर्टिकल होता है और फेस में सब मेंटो ब्रेगमेटिक होता है। सामने सब आपके दिखाई दे रहा है, सबसे बड़ा यही वाला है जो चौदह सेंटीमीटर दिख रहा है आपको। अब तो समझ में आ गया होगा यार, अब तो मैं कितना तेज तेज चिल्ला के बोल रहा हूं, अब तो तुम्हें आ जाना चाहिए था बच्चे। फील करके देख लो कौन सा प्रेजेंटेशन है, जो रेड वाला है वही प्रेजेंटेशन है, जो आपको रेड दिख रहा है वही तो प्रेजेंटेशन है इसमें। क्लियर? इतना हम समझ चुके भाई, मजा आ गया। अरे मजा बेटा पर्पज ये था, जब ज्ञान मिलेगा सीखने को मिलेगा। एक बात बताओ मुझे, अगर मैं आपसे ये कहूँ कि आपको मैं बार बार वही चीज़ पढ़ाऊँ कि नोजिया वॉमिटिंग किस में पाया जाता है, पाइलोस्टेनोसिस किस में पाया जाता है, तो आपको मेरी क्लास पढ़ने से दो घंटे वेस्ट ही होने हैं। अरे वो तो तुम्हें पहले से आता है, वो मैं क्वेश्चन करवा के मैं साबित क्या करूंगा, वो तो मैं ऑलरेडी आता है, मैं तुम्हारे दो घंटे खराब कर रहा हूं।
पता है क्वेश्चन बनाने में कितना समय लगता है? <clears throat> क्वेश्चन कॉपी करने में दो मिनट लगते हैं और बनाने में, ऑप्शन चेंज करने में, ऑप्शन को फ्रेम करने में कितना समय लगता है, ये याद रखिएगा बच्चे। मैंने कभी ये नहीं पढ़ाया कि आपको मैं उसके लिए पढ़ाता हूँ जब एग्जाम बुरे से बुरा हो ना तो तुम्हारा अच्छा हो जाए। इजी एग्जाम आएगा तुम्हें ना यूट्यूब की ज़रूरत है ना कोचिंग की ज़रूरत है, तुम अपने आप पी आर यादव को पढ़ के सॉल्व कर सकते हो, टारगेट हाई से निकाल सकते हो, एनक्लेक्स से हो जाएगा। पर अगर पेपर हार्ड आया, रेशनल वाला आया और पेपर बनाने वालों में डॉक्टर इन्वॉल्व हुए, तो पेपर का लेवल स्टैंडर्ड आएगा, फिर वो सिर्फ तुमसे सॉल्व होगा कि तुम भाई के स्टूडेंट हो। मैं मैं आपातकाल के लिए बच्चे तैयार कर रहा हूं, मैं कभी इसलिए नहीं पढ़ाता कि पेपर इजी आ जाए और तुम्हारा उसमें तो तुम्हें ना मेरी जरूरत है, ना जीनोमिक की जरूरत है, ना किसी और की जरूरत है। हार्ड आने के बाद और हार्ड आने के बाद ही आपको जरूरत पड़ती है उन चीज़ों की जब ये लगता है कि भाई जो पढ़ा रहा है ये काम आएगा। सितंबर में आपकी क्लास देखी होती तो आज मैं मेरी पसंद के एम्स में होती, तब बीमार हो गई थी, जीरो पॉइंट थ्री से रह गई। कोई बात नहीं बेटा, इस बार हो जाएगा, गॉड ब्लेस यू। इस बार जब हो जाए तो ज़रूर बताना। क्लियर? <clears throat> अगला क्वेश्चन बताओ फटाफट, the next question on screen. Vikas Satna sir, आपकी क्लास देखने के बाद पूरे Telegram पे यही क्वेश्चन घूमते हैं। मुझे पता है बेटा, स्क्रीनशॉट घूमते हैं, मैं जानता हूँ उनको, कोई बात नहीं। <clears throat> Very good. True about OPV, OPV के बारे में <clears throat> ओपीवी के बारे में कौन सा कथन गलत है या सही नहीं है, ये वाली बात कर रहा है। कौन सा कथन गलत है, सही नहीं है, एक्सेप्ट पूछा है। तो मैं पहले ये बता दूं कि साफ साफ सही कौन सा है। ये कंफर्म है कि लाइव वैक्सीन है, इसमें तो कोई कंफर्म ही नहीं, कोई दिक्कत ही नहीं है। तो जिस ऑप्शन में सेकंड दे रखा है उसे काट दो। सेकंड किसी में नहीं दे रखा, बहुत खराब आती है पेपर बनाने वाला। कौन है बनाने वाला?
ऑप्शन बी नहीं दे रखा, ठीक है, तो ऑप्शन बी नहीं दे रखा है तो मतलब मैं अब एक भी ऑप्शन नहीं काट सकता। सर ये जो ये जो ओपीवी है ये एपिडेमिक में यूज होती है। एपिडेमिक में कैसे यूज होती है? एपिडेमिक तो महामारी होती है, और महामारी में दवाई पिलाओगे सबको? महामारी एपिडेमिक में सबको ओपीवी पिलाते फिरोगे क्या? क्या सबको सबको ओपीवी दे दोगे क्या? <clears throat> ये सबको देना पॉसिबल है क्या? सब ओपीवी एक एरिया में सबको पिला दोगे क्या ओपीवी? नहीं नहीं, ऐसा पॉसिबल नहीं है, सबको ओपीवी नहीं पिला सकते, सबको ओपीवी नहीं पिलाई जा सकते। <clears throat> सबको समझ आ रहा है, सबको ओपीवी नहीं पिलाते। तो सर फिर मतलब क्या एपिडेमिक में यूज नहीं करते इसको? क्या एपिडेमिक में इसको यूज नहीं करते? नहीं, यूज करते हैं, यूज तो करते हैं एपिडेमिक में, फिर सबको पिलाते हैं? सबको नहीं पिलाते। तो ये क्या बात हुई? मैं बता तो रहा हूँ, एपिडेमिक में यूज करते हैं, सबको नहीं पिलाते। ऐसे कैसे होता है? आप कोशिश करो समझने की जो मैं समझा रहा हूँ, ध्यान सुनना। <clears throat> ये जो वैक्सीन है जो आपने पिलाई है दो बूंद, ये जो दो ड्रॉप गई हैं वैक्सीन की, ओपीवी गई है। मैंने कहा कहाँ चलेगी सर ये? मैंने कहा एलिमेंट्री कैनाल। अरे पेट मुंह से पिलाओगे तो नर्वस सिस्टम में थोड़ी जाएगी डायरेक्ट। <clears throat> कहाँ गई? Alimentary canal. इससे क्या होगा? इससे ये स्टूल से बाहर चली जाएगी, ये एग्जिट कर जाएगी किसके साथ? स्टूल के साथ बाहर। समझ में आ रहा है? तेरी बॉडी ने एंटीबॉडी बना दी, वो एंटीबॉडी एग्जिट कर गई स्टूल के साथ बाहर। अब तेरा स्टूल बाहर पड़ा हुआ है, अब तेरा स्टूल बाहर पड़ा हुआ है। प्रिया ध्यान तो आप पे, पढ़ ले बेटे, ये जरूरी है, समझ आ रहा है? तो इन that situation क्या होता है कि कि जो एग्जिट हो गई स्टूल के द्वारा बाहर निकल गई। मैंने कहा हाँ तो फिर स्टूल पे मक्खी आके बैठी, हाँ तो मक्खी के पैरों में वो एंटीबॉडी लग गई, हाँ तो फिर ये मक्खी तेरे खाने पर बैठी, हाँ तो इस खाने के साथ तेरी बॉडी में एंटीबॉडी चली गई, हाँ तो तो तुझे इम्यूनिटी मिल गई <laughs> टट्टी से। <laughs> टट्टी से इम्यूनिटी मिल गई। ये जो मल है, इस मल का जो फल है, उस फल से आपको इम्यूनिटी मिली है। समझ में आ रहा है? इसका मतलब अगर आपने कुछ ही लोगों को, अगर आपने कुछ ही लोगों को वैक्सीन पिलाई है, अगर आपने कुछ ही लोगों को वैक्सीन पिलाई है और वो जगह जगह हग रहे हैं, तो जो मक्खियां हैं उनके साथ आपके खाने पर एंटीबॉडी मिल रही है और आपको बिना ओपीवी लिए, आपको बिना ओपीवी लिए आपको हर्ड इम्यूनिटी डेवलप हो गई। कौन सी इम्यूनिटी डेवलप हो गई? Herd immunity. तो एपिडेमिक में काम आ सकता है। मैंने कहा ऐसा कहते हैं कि अगर छियासठ परसेंट, अगर छियासठ परसेंट पॉपुलेशन को ओपीवी दे दिया, अगर छियासठ परसेंट पॉपुलेशन को ओपीवी दे दिया तो बाकी के बचे जो चौंतीस परसेंट हैं वो तो हर्ड इम्यूनिटी डेवलप कर लेंगे। ये जो मल से फल निकल रहा है इसको घबराना नहीं है सबसे पहले। अरे हर चीज़ में, हर चीज़ के दो पहलू होते हैं, अच्छे भी होते हैं बुरे भी होते हैं। मक्खी इतनी बुरी नहीं होती, इसको प्यार से देखो कितनी बड़ा काम कर रही है, इम्यूनिटी दे रही है तुम्हें। कहाँ से बिलोंग करते हो गुरु? अत्र यत्र सर्वत्र वसुधैव कुटुम्बकम। समझ में आया? बड़ी गंदी एंटीबॉडी है। <laughs> आज तो अच्छा काम कर गई मक्खी। हाँ मक्खी से हल्के मतलब, मक्खी बहुत बड़ी बात है। सर आपकी क्वेश्चन, आपकी बात मान लेता एनएस वाले क्वेश्चन में तो आज NORCET में होता। मैंने कहा था तुझे, मैंने कहा था रिएक्ट, तू मेरे पीछे पड़ा था रिएक्टिव नॉन रिएक्टिव, मैं नॉर्मल एब नॉर्मल मैं कह रहा था रिएक्टिव नॉन रिएक्टिव पढ़ ले बच्चे, पर तू समझा नहीं भाई की बात। फिर कहता सर वहाँ पे किताब में ये लिखा है, वहाँ किताब में ये लिखा है, सब किताब पढ़ने के बाद बोलता हूँ मैं। तुझे लगता है मैं बिना किताब बोले यूट्यूब पे बोलूँगा कुछ? बीस पच्चीस छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस तीस, बीस से लेके तीस किताब का रेफरेंस होता, और उसके बाद भी लेटेस्ट चीज़ों का, उसके बाद भी वो जो डॉक्टर अपने इंटरव्यू में, अपने फॉरम में, अपने सेमिनार में नई नई चीज़ें बताते हैं वो इसमें शामिल होती हैं। तो मैं ऐसे थोड़ी वो रैंडमली मुँह में कुछ भी बोल देता हूँ, नहीं नहीं ऐसे नहीं होता। मैं वही बात बोल रहा हूँ जो लॉजिकल है। तुम मस्त रहो, तुम्हारी जगह मैं मेहनत कर रहा, चाहे मुझे पंद्रह किताब पढ़नी पड़ जाए, बीस किताब पढ़नी पड़ जाए, पर तुमको मैं एक्यूरेसी के साथ आंसर देता। मैं ये नहीं कह रहा कि हमेशा सही हो जाएगा, सब भगवान नहीं हूँ। 99.99% तुम्हारा आंसर सही होगा और तेरा सिलेक्शन साठ पे हो जाता है, 99.99 पे तो तेरा क्या ही होगा तू सोच। समझ में आ रहा है बच्चे?
ठीक है बच्चे, चलो। इसका मतलब ये बात कथन सत्य है, सत्य है मतलब कि ये गलत नहीं है। तो दो चीज तो गलत नहीं है, तो इसमें थर्ड वाला जहां जहां है इसको हटा दो, ये थर्ड वाला हट गया। अब बचा ए और D. Maternal antibody interfere with immune response. जो ओपीवी से जो इम्यूनिटी मिली है, मेरी बात सुनो, ओपीवी से जो इम्यूनिटी मिली है वो वायरल के अगेंस्ट मिली है। मैंने कहा किसके अगेंस्ट मिली है? वायरस के अगेंस्ट मिली है, सच है। अगर मैटरनल एंटीबॉडी है, बेटा सुन ले मैं जो कह रहा हूँ ये भजन काम आएंगे तुम्हें। हम्म, आपका एटीट्यूड अच्छा लगता है। एटीट्यूड बेटा मैंने डेवलप किया है, ये ये मेरे बाई बर्थ है, कंजेनाइटल है मेरी प्रॉब्लम, मैं ऐसा ही हूँ, ये मेरे ब्लड में है बेटा। मेरे पिताजी वैसे ही है थे, मैं भी ऐसा ही हूँ। ये एक मार्केट से नहीं आता, ये डेवलप अपने आप ही होता है। इसमें मैं चाहकर भी मैं बहुत सॉफ्ट नहीं बन सकता और मैं बहुत हम्बल नहीं हो सकता, मेरी भाषा ऐसे ही है। तो इसमें मैं ये नहीं कि मैं बुरा इंसान हूँ, नहीं नहीं नहीं, मैं बहुत अच्छा इंसान हूँ, मैं कह रहा हूँ भरोसा करो। बस मेरी भाषा मैं थोड़ा डांट देता हूँ, वो मेरी आदत है। पर ये पेरेंट्स भी डांटते हैं, माँ बाप भी तो डांटते हैं, और तुम्हारा बड़ा भाई डांट रहा है, क्या फ़र्क पड़ रहा है, कुछ भले के लिए डांट रहा हूँ ना। मैटरनल जो एंटीबॉडी होती हैं, जब ये वायरस के अगेंस्ट जाती हैं तो इससे बचने के लिए, इस मैटरनल एंटीबॉडी से बचने के लिए वायरस में क्या होता है, मेरी बात समझना बेटा बहुत इंपॉर्टेंट है। इस मैटरनल एंटीबॉडी से बचने के लिए क्या करता है कि जो वायरस होता है वो वायरस अपने आप को चेंज कर लेता है। समझ आ रहा है बच्चे? तो इस वायरस से, इस एंटीबॉडी से बचने के लिए ये वायरस क्या हो गया, मॉडिफाई हो गया। अब जैसे ही वायरस मॉडिफाई हो गया वैसे ही ओपीवी अब इसके अगेंस्ट इफेक्टिव नहीं होगी, क्योंकि अगर वायरस ही मॉडिफाइड हो गया तो फिर वो वायरस के अगेंस्ट जो हम ओपीवी बना रहे थे वो वायरस ओपीवी अब इस वायरस के खिलाफ काम नहीं करेगी, क्योंकि ये वायरस इसलिए मॉडिफाइड हुआ कि बच्चे के अंदर पहले से मैटरनल एंटीबॉडी है। तो मैटरनल एंटीबॉडी समझ में आया बच्चे? बेटा ये जो रैशनल दे रहा हूं ना, ये बात ध्यान में रखिएगा।
याद रखना, तो जो मैटरनल एंटीबॉडी है वो इंटरफेयर करती है इम्यून रेस्पॉन्स के साथ। मैटरनल एंटीबॉडी की वजह से जो वायरस है उसमें मॉडिफिकेशन होता है, और वायरस में मॉडिफिकेशन हो गया तो ओपीवी वर्क नहीं करेगी, और ओपीवी वर्क नहीं करेगी तो वही कह रहा है कि इम्यून रेस्पॉन्स में इंटरफेयर होता है मैटरनल एंटीबॉडी की वजह से। इसका मतलब ये बात भी सच है, ये बात सच है, ये भी सच, ये भी सच, ये भी सच, एक ये गलत है, get quick response, quick response नहीं देती ओपीवी, ओपीवी से एंटीबॉडी बनने में समय लगता है। ओपीवी से क्लियर, ओपीवी से, ओपीवी से जो रेस्पॉन्स मिलता है वो क्विक रेस्पॉन्स नहीं मिलता, उसे मिलने, उसे होने में टाइम लगता है, एंटीबॉडी बनने में समय लगता है, इट टेक्स टाइम, ये टाइम लेता है, तुरंत एंटीबॉडी नहीं बनती। तो इसका मतलब पहला कथन गलत है और इसका मतलब ये वाला आंसर है सही जो आपको एक्सेप्ट में पूछा था। राधे कृष्णा, ठीक है बच्चे, गॉड ब्लेस यू। ये समझ में आया बेटा सबको? रैशनल समझ में आया क्या? क्वेश्चन समझना इंपॉर्टेंट नहीं है, आंसर भी इतना इंपॉर्टेंट नहीं, जो रैशनल बोलता हूं वो समझ में आ रहे हैं क्या आपको? तो रैशनल इज क्लियर और नॉट, ये बताओ मुझे। क्लियर बच्चे, सबको रैशनल समझ में आया? ओके, चलो अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, स्क्रीन पे फटाफट क्वेश्चन को बताएं और आंसर करें। फोर्थ रेशनल बेटा बताएं ना, मैटरनल एंटीबॉडी जो होती हैं उससे बचने के लिए वायरस अपने आप को मॉडिफाइड करता है, और अगर किसी में वायरस मौजूद है तो उसके अगेंस्ट एंटीबॉडी काम नहीं करेगी।
ठीक, मेरी बात सुन, बहुत सिंपल है। चौथा ऑप्शन दोबारा बता देता हूँ, कंफ्यूज मत हो। तूने ओपीवी दिया, मैंने कहा दिया, लाइव वैक्सीन है, अरे सुन ले यार फिर कंफ्यूज मत होना। ओपीवी दिया, लाइव वैक्सीन है, इसमें वायरस है, मैंने कहा हाँ वायरस है, जो भी है टाइप फर्स्ट है, टाइप सेकंड है, टाइप थर्ड है, जो भी है, पर इसमें टाइप के वायरस अंदर मौजूद हैं, मौजूद हैं, मरे हुए वायरस हैं, जिंदा है, जिंदे हैं, वायरस जिंदा है। इसी बच्चे में मैटरनल एंटीबॉडी घूम रही है, क्या घूम रही है? मैटरनल एंटीबॉडी, क्लियर है? मैटरनल एंटीबॉडी घूम रही है। मेरी बात सुन, इससे बचने के लिए ये ओपीवी से जो वायरस दिया है, ये वायरस क्या हो जाएगा? मॉडिफाइड। ये वायरस तूने क्यों दिया था? इसलिए दिया था कि बॉडी क्या बनाए? एंटीबॉडी। किसके अगेंस्ट बनाए? वायरस, पोलियो वायरस के अगेंस्ट क्या बनाए? एंटीबॉडी। ये लास्ट बार समझा रहा हूं, दिमाग को समझ लीजिएगा। तो ये जो पोलियो वायरस है उसके अगेंस्ट एंटीबॉडी बनाए, इसलिए मैंने ये लाइव वैक्सीन दी थी। पर एक्चुअल में क्या है, वायरस तो क्या हो गया, मॉडिफाइड हो गया। तो मॉडिफाइड हो गया वायरस, तो ये वो एंटीबॉडी नहीं बनाएगा जिससे वायरस, जिससे पोलियो प्रिवेंट हो। ये वो एंटीबॉडी नहीं बना पाएगा जिससे पोलियो प्रिवेंट होगा, मतलब ये दूसरी एंटीबॉडी बना देगा। तो जब पोलियो का वायरस कभी दोबारा आया तो उसे बॉडी में एंटीबॉडी नहीं मिलेगी। जब एंटीबॉडी नहीं मिलेगी तो वो उसको बीमार कर सकता है, क्योंकि एंटीबॉडी होती तो पोलियो के वायरस से बचा लेता। अगर एंटीबॉडी ही बदली हुई अंदर रखी हुई है, बदली हुई एंटीबॉडी है, तो पोलियो वायरस का कुछ नहीं होगा, वो बीमारी फैलाएगा और ये पेशेंट हो जाएगा। अब तो समझ में आ रहा है होगा यार। अरे हद है, स्टूल वाला एग्जाम्पल दोबारा, सीरियसली यार तुम लोग। तीसरे क्वेश्चन पे वापस जाऊं, अब समझ में आया क्या मैटरनल एंटीबॉडी वाला? हेमोफिलिया पढ़ता हूं तेरा कमेंट बेटा मैं। तू क्या करेगा अनिल यादव, जयपुर के आसपास के हो, तू मिलने आएगा क्या बेटा? पढ़ ले यार।
Clear? Silent epidemic किसे कहते हैं? मेरी बात बहुत ध्यान सुनना, silent epidemic. Clear? Okay. Silent epidemic किसे कहते हैं? डिमेंशिया। किसे कहते हैं? डिमेंशिया को कहते हैं। अच्छा, more than 50 million, more than 50 million people globally having the dementia. पचास पर-, पचास मिलियन से ज्यादा लोगों को डिमेंशिया है। और डिमेंशिया में जिस व्यक्ति को डिमेंशिया होता है इसमें ना तो कोई वार्निंग होती है, और अगर होती भी है तो बहुत लिटिल वार्निंग होती जिससे आइडिया लगे कि इसको डिमेंशिया हो रहा है। डिमेंशिया बहुत ज़्यादा आपको तुरंत पता नहीं चलता किसी को डिमेंशिया हो रहा है। तो ये या तो कोई वार्निंग नहीं देता डिमेंशिया होने से पहले, या कोई वार्निंग मिलती है तो बहुत माइल्ड मिलती है तो पकड़ में नहीं आती। इसका मतलब ये वो एपिडेमिक है जो क्लियरली इनिशियल स्टेज में पकड़ में नहीं आती। तो आपने कहा डिमेंशिया है, तो डिमेंशिया तो ऑप्शन में ही नहीं दे रखा कहीं, इस पूरे में डिमेंशिया कहीं नहीं है। मोस्ट कॉमन डिमेंशिया अल्जाइमर होती है, और मोस्ट कॉमन डिमेंशिया क्या होता है? अल्जाइमर। तो बेटा आंसर क्या जाएगा? Alzheimer is known as the silent epidemic. क्या बोलेंगे इसको? साइलेंट एपिडेमिक बोलेंगे, because most common type of dementia is Alzheimer disease. Narendra Verma, very good बेटा, शाबाश। स्पोरेडिक, एक लोकल एरिया में, समझ आ रहा है। अब आपने कहा सर एक बात बताओ, ये कोरोनरी आर्टरी डिजीज भी तो एपिडेमिक होती है। हाँ, कोरोनरी आर्टरी डिजीज को कहते हैं मॉडर्न एपिडेमिक। कोई पूछे आपसे कोरोनरी आर्टरी डिजीज कैसी है, तो ये है मॉडर्न एपिडेमिक। किसको बोला जाता है? इसे बोलते हैं coronary artery disease. Coronary artery disease या coronary heart disease is known as the modern epidemic. मेरी बात समझ में आई? तो आपको आंसर आपका मिल चुका है। अगर मॉडर्न एपिडेमिक पूछे तो सीएचडी बोल देना, कोरोनरी हार्ट डिजीज, या कोरोनरी आर्टरी डिजीज पूछे मॉडर्न एपिडेमिक, और साइलेंट पूछे तो डिमेंशिया या अल्जाइमर को बोलते हैं।
ये न्यू ब्रेसलेट अच्छा, थैंक यू बेटा, अच्छा है तो अच्छी बात है, गॉड ब्लेस यू। चलिए बच्चे चलो, आज का लास्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे है। आज का लास्ट क्वेश्चन है, फटाफट इस क्वेश्चन को पढ़ें और आंसर करें। So that is the today last question. Vagos method use in, Vagos method किस में काम आता है, जल्दी बताओ फटाफट। हाँ बेटा थैंक यू, मैंने देख लिया, अच्छी बात है। कोरोनरी आर्टरी डिजीज दिलीप रैगर, बेटा तू बहुत बुरी हालत में दिलीप, तेरी कसम। बताओ फटाफट। Vagos method use in, vagus method किस में काम आता है? तो बेटा वेगस मेथड जिसमें काम आता है उसे कहते हैं कोड प्रोलैप्स। तो जो कोड प्रोलैप्स की सिचुएशन होती है उसमें वेगोस मेथड काम में लिया जाता है। अब आपने कहा वेगोस मेथड क्या होता है? वेगोस मेथड को शुद्ध हिंदी में कहते हैं ब्लैडर फिलिंग। क्या कहते हैं? Bladder filling. ब्लैडर को फिल करना। आपने कहा क्यों ब्लैडर को फिल कर रहे हो? ब्लैडर को फिल करने से यूट्रस ऊपर की तरफ शिफ्ट हो जाता है, जिससे बेबी, अगर आपने कहा इससे क्या होगा, मैंने कहा इससे ब्लैडर एक्सटेंड होगा। आप समझ लीजिए ब्लैडर क्या होगा, एक्सटेंड मतलब डिस्टेंडेड हो जाएगा। तो डिस्टेंडेड हो गया ब्लैडर, मैंने कहा ठीक है डिस्टेंडेड, हाँ तो ब्लैडर अगर डिस्टेंडेड हुआ है तो किससे आपने इसमें भरा क्या है? मैंने कहा नॉर्मल सलाइन भरूंगा और तो मैं इसमें कौन सा तेजाब लेके भर रहा हूँ। तो आपने कहा जैसे ही ब्लैडर डिस्टेंड होगा, जो, जो यूट्रस है वो ऊपर की तरफ शिफ्ट होगा, और ऊपर की तरफ शिफ्ट होगा जो प्रेजेंटिंग पार्ट है, जैसे ही आपने इसमें भरा तो जो प्रेजेंटिंग पार्ट नीचे कोड को दबा रहा था वो प्रेजेंटिंग पार्ट ऊपर की तरफ चला जाएगा। तो हायर प्रेजेंटिंग पार्ट, ये जो प्रेजेंटिंग पार्ट है वो कहाँ चला जाएगा, ऊपर की तरफ चला जाएगा। प्रेजेंटिंग पार्ट हो जाएगा ऊपर की तरफ, और ऊपर की तरफ होने से जो कंप्रेशन था किसका, कोड का, वो प्रिवेंट हो जाएगा। तो prevent the, prevent compression of cord, prevent compression of cord. तो जो कोड था उसका प्रिवेंशन हो जाएगा, यानी कोड का कंप्रेशन नहीं हो पाएगा, प्रिवेंट हो जाएगा। और अगर उससे प्रिवेंट हो गया तो कंडीशन थोड़ी फीटल डिस्ट्रेस कम हो जाएगा। तो फीटल डिस्ट्रेस को कम करने के लिए मैं इसे वेगोस मेथड यूज कर रहा हूं, जिसे हम कहते हैं ब्लैडर फिलिंग। अब आपने कहा सर कैसे करोगे, तो इसमें लगभग 400 से 750 एम एल नॉर्मल सलाइन भर देते हैं। 400 से 750 के आसपास हम भरते हैं नॉर्मल सलाइन ब्लैडर में, जिससे प्रेजेंटिंग पार्ट ऊपर की तरफ शिफ्ट हो जाता है, और शिफ्ट होने से कंप्रेशन नहीं होता, और कंप्रेशन नहीं होता तो मतलब फीटल डिस्ट्रेस नहीं होता। इसका मतलब ये है बच्चे, सर आपकी एनर्जी का राज क्या है? तुम्हारा प्यार, तुम लोगों का प्यार, तुम जो इतना रेस्पेक्ट देते हो, इतना चीज़ें समझते हो, ये मोटिव, ये मेरे लिए पता है यूट्यूब जो है ना, तुम लोग मेरे लिए एक थेरेपी हो। मैं तुम्हें पढ़ाता हूँ, ये तुम्हारा सिलेक्शन के लिए ज़रूरी है। मैं तुम्हें पढ़ाता हूँ, मेरे लिए क्या ज़रूरी है? मेरे लिए ज़रूरी है कि आपके जो रेस्पॉन्स आते हैं, आपका जो प्यार मिलता है, जो रेस्पेक्ट मिलता है, ये लोगों को खरीदने से भी नहीं मिलता। इतना रूड व्यक्ति को, इतने चिल्लाने वाले व्यक्ति को, इतने डांटने वाले व्यक्ति को इतना प्यार, इतना रिस्पेक्ट आप मिलता है ना, इतना तो लोगों को सहलाने के बाद भी नहीं मिलता। जो मास्टर्स पूरे दिन बच्चों को सहलाते हैं, इतना तो उनको भी नहीं मिलता। तो मैं यहाँ पे आके स्ट्रेस रिलीवर की तरह काम करता हूँ। जब मैं पूरे दिन का थक जाता हूँ ना, तब भी मैं यूट्यूब पे पढ़ा सकता हूँ, क्योंकि यहाँ मेरा स्ट्रेस रिलीफ होता है और मैं उन चीज़ों को आपको दे पाता हूँ। और मैं कुछ नया आपको दे रहा हूँ तो मुझे खुशी मिलती है कि मैं बच्चे के किसी काम आ रहा हूँ। समझ आ रहा है बच्चे? क्लियर? चलें और पढ़ोगे? अभी चलें और पढ़ोगे? बताओ जल्दी फटाफट। ओके क्लियर? चलो अब हम आज से विदा लेते हैं, आज की क्लास यहीं ख़त्म करते हैं। आप सबको मेरी तरफ से गुड नाइट, शुभ रात्रि, सब खैर। अगली क्लास में जब भी आऊँगा, अगली class I will take class tomorrow.
कल मेरी क्लास होगी, कल I will take class at nine P M most probably मेरी क्लास कल होगी, आपको मिल जाएगा शाम को या आपको सुबह मिल जाएगा इसका नोटिफिकेशन। कल भी मैं क्लास लूँगा आपकी सुबह नौ बजे, क्योंकि मैं अभी फ्री हूँ इस वीक, फिर अगले वीक में फ्री नहीं हूँ, नेक्स्ट वीक में फ्री नहीं हूँ, तो मैं इसी वीक में लगातार मैंने तीन क्लास ले ली कि मैं अगली वीक की भरपाई कर सकूँ, क्योंकि नेक्स्ट वीक में बिजी रहूँगा। <coughs> तो नेक्स्ट वीक मैं बिजी रहूँगा, इसलिए कल वापस से मेरी क्लास होगी आपके सामने, ठीक है बच्चे। तो ये याद रखना, ये जो चीज़ें हैं कल वापस मिलेंगे इसी चैनल पे इसी वक्त, समझ आ रहा है बच्चे? और हाँ, जाने से पहले क्लास को मैं प्राइवेट नहीं कर रहा, याद रखना, आपने कहा काहे नहीं कर रहे, ये मूड पे डिपेंड है मेरे, तो प्राइवेट में नहीं कर रहा। कमेंट जरूर कर दीजिएगा क्लास ख़त्म होने के बाद, अरे हाँ या ना, कमेंट जरूर करिएगा क्लास ख़त्म होने के बाद। और दो लाइन सुनते जाइए, दो लाइन सुनते जाइए। मैं मोहब्बत को हकीकत में बयां करके बड़ा रोया, मैं मोहब्बत को हकीकत में बयां करके बड़ा रोया, मेरी जान मैं खुद को तेरा करके बड़ा रोया। मैं पहले रोया तेरे गले लगने को, मैं पहले रोया तेरे गले लगने को, फिर तेरे गले लगकर मैं बड़ा रोया। तो आज की क्लास हम यहीं ख़त्म करते हैं, बहुत जल्दी मुलाकात करेंगे, कल ही मुलाकात करेंगे आपसे। और याद रखना कल मिलेंगे नौ बजे, तब हम तक के लिए पढ़ते रहिए, समय का ध्यान रखिएगा और अपने घर वालों का ख्याल रखिएगा, पापा मम्मी का ख्याल रखिएगा। बहुत जल्दी मिलेंगे अगली क्लास में, अगली क्लास बोले तो कल, तब तक के लिए गुड नाइट, शुभ रात्रि, सब खैर।